A very good evening to all of you. So kindly confirm the audio and video who have already joined on RDV classes app as well as software पर जिन लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, एक बार ऑडियो एंड वीडियो कंफर्म कर दीजिएगा। क्लियर है? चलिए, सॉफ्टवेयर वाले students kindly confirm the audio and video. चलिए, उनको भी क्लियर है। आइएगा स्टूडेंट्स, आज हम बात कर रहे हैं आपसे salary, income under head salary class number 24, जिसमें मैं आपके साथ स्टार्ट करने वाला हूं एक नया नया concept income under head salary में, जो कि हमारा पार्ट सी है रिटायरमेंट बेनिफिट्स। तो रिटायरमेंट बेनिफिट्स को स्टार्ट करने से पहले आपको याद होगा लास्ट क्लास में हमने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करी थी। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस में मैंने एक क्वेश्चन मोटर कार वाला आपको होमवर्क दिया था, क्वेश्चन नंबर 18। आप लोगों ने क्या उस होमवर्क क्वेश्चन को ट्राई किया है? क्या आप लोगों ने उस क्वेश्चन को ट्राई किया है, या आप बस ऐसे ही इस भरोसे में बैठे हैं कि मैं क्लास में करवाऊंगा तो ही कवर करेंगे, अदरवाइज हम कुछ ट्राई बराई ट्राई वराई हम कुछ करना नहीं जानते। तो कितने लोगों ने ट्राई किया है क्वेश्चन नंबर 18 ऑनेस्टली? सॉफ्टवेयर स्टूडेंट्स ऑलमोस्ट सभी कह रहे हैं कि हाँ सर हमने ट्राई किया है, लेकिन ये जो आरडीवी क्लासेस ऐप पर क्लास ले रहे हैं इन लोगों ने में से केवल चंचल ने बोला है कि हाँ सर किया है। कोई डाउट है किसी को क्वेश्चन नंबर 18 में? तो क्वेश्चन 18 जो हम लास्ट क्लास में डिस्कस कर रहे थे, सॉरी होमवर्क दिया था आपको, उसमें किसी को डाउट है क्या? चलिए, अगर आपको डाउट है भी या नहीं भी तो इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले मैं आपके साथ चैप्टर जो इनकम अंडर हेड सैलरी का पार्ट सी है रिटायरमेंट बेनिफिट्स वो डिस्कस करूंगा, फिर इसके आखिरी में इसके डाउट लेंगे। तो एंड सेशन में हम इसका डाउट ले लेंगे। अभी फिलहाल मैं आपके साथ जो स्टार्ट कर रहा हूं that is the income under head salary part C retirement benefits. देखिए, मैंने आपको सैलरी जब पढ़ाना शुरू किया था तो मैंने आपको बताया था सैलरी में मेजरली तीन चीजें हैं। एक आपका सैलरी है जिसमें बेसिकली बेसिक आ जाता है, प्लस डीए आ जाता है, प्लस कमीशन आ जाता है, प्लस बोनस आ जाता है, प्लस अलाउंसेस आ जाते हैं। तो ये हमने पार्ट ए में कवर कर लिया था।
फिर दूसरे नंबर पर मैंने आपको सिखाया था परक्यूजिट्स। तो जब आपका एम्प्लॉयर आपको सैलरी ना देकर फैसिलिटी देना शुरू कर देता है तो वो आपके लिए बन जाते हैं परक्यूजिट्स, और ये मैंने आपको पार्ट बी में बताना शुरू किया था। तीसरे नंबर पर जो सैलरी के अंदर एक और चीज आती है, that is called retirement benefits. So retirement benefits क्या हैं सर? वो बेनिफिट्स जो कि एक एम्प्लॉय को दिए जाते हैं जब वो रिटायर हो रहा होता है। तो वो बेनिफिट्स जो कि एम्प्लॉय को दिए जाते हैं जनरली जब वो रिटायर हो रहा होता है। रिटायर का मतलब है क्या वो जब कंपनी छोड़ के जा रहा होता है या जब वो साठ साल का हो जाता है? मुझे बताइए, जब वो कंपनी छोड़ के जा रहा होता है या जब वो साठ साल का हो जाता है? आप रिटायरमेंट किसे मानते हैं? जब एक आदमी, एक पर्सन अपनी पूरी जिंदगी भर काम कर लेता है और आखिरी बार कंपनी छोड़ता है, वो रिटायरमेंट है, या जब जब वो कंपनी छोड़ता है, जब जब वो कंपनी छोड़ता है वो रिटायरमेंट है? प्रीथल और चंचल ने बोला साठ साल, बट दोनों ही अनफॉर्चुनेटली गलत हैं। तो रिटायरमेंट का मतलब केवल ये नहीं होगा कि एक आदमी जब साठ साल का हो रहा है और वो कंपनी छोड़ रहा है। नो, रिटायरमेंट मींस कंपनी से अलग होना। कंपनी से अलग होना का मतलब आप अगर पूरे जीवन काल में एक कंपनी में काम करते हैं तो भी आपकी रिटायरमेंट है। अगर आप पूरे जीवन काल में दस कंपनियों में काम करते हैं तो भी आप दस कंपनियों से रिटायरमेंट लेते हैं। तो जब भी एक पर्सन कोई एक कंपनी छोड़ के जाता है, इसका मतलब वो कंपनी से सेपरेट हो रहा है, इसका मतलब उसका उस कंपनी से रिटायरमेंट हो रहा है। भले ही वो साठ साल का हो गया, नहीं हुआ, भले ही वो कितने भी साल का है, अगर वो कंपनी छोड़ रहा है तो इसका मतलब वो कंपनी से रिटायर हो रहा है। तो जब भी मैं आपको रिटायरमेंट बेनिफिट्स की बात बताऊं तो आपके दिमाग में ये पिक्चर नहीं बननी चाहिए कि मैं एक बुजुर्ग व्यक्ति हो गया हूं और मेरी उम्र साठ साल हो गई है और अब मैं कंपनी छोड़ रहा हूं। नो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। रिटायरमेंट का मतलब है आप कंपनी छोड़ के जा रहे हैं, चाहे आप बीस साल की उम्र में छोड़ रहे हैं, चाहे आप तीस साल की उम्र में छोड़ रहे हैं, चाहे आप कभी भी छोड़ रहे हैं, आप कंपनी छोड़ रहे हैं। क्लियर है? बताइए, कोई डाउट है इस बात में किसी को? तो जितने लोगों का ये मिसकंसेप्शन बना हुआ था आज से पहले कि रिटायरमेंट का मतलब ही वो होगा जब हम बुजुर्ग हो जाएंगे और हम कंपनी छोड़कर आ जाएंगे, ऐसा नहीं है। रिटायरमेंट का मतलब है आप कंपनी छोड़ रहे हैं, आप चाहे कभी भी कैसे भी छोड़ रहे हैं। अगर आपको ये बात समझ आई है तो मुझे एक छोटे से बेसिक क्वेश्चन का आंसर करिएगा। आप कितनी बार रिटायरमेंट ले सकते हैं? आप कितनी बार रिटायरमेंट ले सकते हैं अपने जीवन काल में? बताइए। कोई पर्सन अपने पूरे जीवन काल में कितने टाइम, कितनी बार रिटायरमेंट ले सकता है? एक, दो, तीन, चार।
या उससे भी ज्यादा? एक दो तीन चार या उससे भी ज्यादा, बताइएगा। कम ऑन गाइस, बताइए, कोई रिवर्ट नहीं आ रहा है। एक जॉब से एक बार ले सकता है, ठीक है। तो अगर उसने मल्टीपल जॉब्स ले रखी हैं तो मल्टीपल रिटायरमेंट ले सकता है ना, मानते हो इस बात को? ठीक है, आपका आंसर चंचल। एक जॉब से एक बार रिटायरमेंट लेगा, फिर कहीं ज्वाइन कर लेगा तो वहां से रिटायरमेंट ले लेगा, फिर कहीं ज्वाइन कर लेगा तो रिटायरमेंट ले लेगा। तो ऐसे करके he can get multiple retirements from a multiple jobs. और एक आदमी जो पूरे जीवन काल एक ही जॉब में लगा रहेगा वो एक ही बार रिटायरमेंट लेगा। क्लियर है? तो देखिए, आपको सैलरी जो मिलती है वो आपको पूरे जीवन काल मिलती रहती है, जब तक आप जॉब कर रहे हैं तब तक आपको सैलरी मिलती रहती है। परक्यूजिट्स भी आपको ड्यूरिंग द जॉब मिलते रहते हैं। लेकिन जब आप रिटायर होते हैं तो आपको कुछ स्पेसिफिक चीजें दी जाती हैं। जब आप रिटायर होते हैं तो आपको कुछ खास चीजें दी जाती हैं और उन खास चीजों को हम कहते हैं रिटायरमेंट बेनिफिट्स। क्या-क्या चीजें आती हैं रिटायरमेंट बेनिफिट्स में? There are six items under the retirement benefits. सबसे पहला आता है contribution made to provident fund. आपको मैंने बताया था परक्यूजिट के अंदर भी कि अगर आप प्रोविडेंट फंड मेंटेन करते हैं, जो कि तीन तरह का हो सकता है, statutory provident fund, recognised provident fund and unrecognised provident fund. तो अगर आपने अपनी जॉब के दौरान प्रोविडेंट फंड मेंटेन करे हैं तो जब आप रिटायर होंगे तो आपको उन प्रोविडेंट फंड्स में से पैसा मिल जाएगा। रिटायरमेंट के समय भी मिल सकता है और रिटायरमेंट के बाद भी मिल सकता है। मतलब जब आप रिटायर होके घर जा रहे हैं तब भी पैसा मिल सकता है, और अगर आप चाहें कि नहीं, जब तक मेरा जीवन चले, रिटायरमेंट होने के बाद जब तक मेरा जीवन चले मुझे पैसा मिलता रहे, तो आपको वो भी मिल सकता है। उसको हम कहते हैं एन्युटी, एन्युटी पेंशन। वो हम डिस्कस करेंगे इसी चैप्टर में। दूसरा आपको मिलता है ग्रेचुटी। दूसरा आपको मिलता है ग्रेचुटी। तो ग्रेचुटी क्या होती है ये भी हम इसी पार्ट में समझेंगे, क्यों मिलती है और कैसे मिलती है, और जब मिलती है तो कितना टैक्सेबल होता है, कितना एग्जेम्प्ट होता है, सारी बातें इस चैप्टर में कवर होंगी। जब आप रिटायर हो जाते हैं तो आपको मिलती है पेंशन। और पेंशन एक ऐसा शब्द है जो मुझे लगता है आप सभी लोगों ने कभी ना कभी तो सुना होगा, और जहां तक मेरा मानना है आप सभी लोगों ने इस बारे में ये सुना होगा कि जब कोई रिटायर हो जाता है तो रिटायरमेंट के बाद उसकी खर्चे पानी चलते रहें, उसके लिए उसे कुछ पैसा देता है उसका एम्प्लॉयर।
और जहां तक मैं गलत नहीं हूं तो आपने शायद ये सरकारी विभाग में ज्यादा सुना होगा कि गवर्नमेंट सेक्टर के जो लोग होते हैं जब वो रिटायर हो जाते हैं तो उन्हें पेंशन मिला करती है उनके मंथली एक्सपेंसेस को पूरा करने के लिए। हालांकि वो कितनी मिलती है, कम मिलती है, ज्यादा मिलती है, वो हमारा विषय नहीं है, बट पेंशन मिला करती है। तो ये तो जहां तक है आप सभी लोगों ने सुना ही होगा। एक आपको और चीज मिलती है, that is the retrenchment compensation. Retrenchment compensation का मतलब होता है जब एक कंपनी अपने एम्प्लॉय को कहती है कि देखो अब हमें आपकी जरूरत नहीं है, आप हमारी कंपनी छोड़ दीजिए और हम आपको कंपनी छोड़ने के लिए इतना पैसा देंगे, 10 लाख देंगे, 5 लाख देंगे, 2 लाख देंगे, 20 लाख देंगे, whatever the amount is. तो जब कंपनी आपको कहती है आप कंपनी छोड़ दीजिए और अगर आप कंपनी छोड़ेंगे तो हम आपको इतने पैसे देंगे, वो जो आपको कॉम्पनसेशन दिया जाता है that will be called as retrenchment compensation. Retrenchment का मतलब होता है अपने से दूर करना। तो एक कंपनी जब अपने एम्प्लॉय को कहती है कि आप हमें छोड़ के चले जाइए, हम आपको अपने से दूर कर रहे हैं, तो उसके बदले हम आपको एक मुआवजा देंगे, हम आपको कंपनसेशन देंगे। That compensation will be called as retrenchment compensation. अब ये जो रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन आपको मिलता है, इसमें से कितना हिस्सा टैक्सेबल होगा, कितना हिस्सा एग्जेम्प्ट होगा, ये समझने के लिए हमें इस चैप्टर में प्रोविजन को समझना पड़ेगा कि जब एक एम्प्लॉय रिटायर होता है, कंपनी छोड़ के जाता है और उसे रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन मिलता है, मान लीजिए 40 लाख रुपए का फॉर एग्जाम्पल, तो 40 लाख में से कितना अमाउंट उसको टैक्स करना है और कितने अमाउंट को उसको एग्जेम्पशन देनी है, ये हमें यहां पर समझनी है बातें। एंड ये बात रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन के लिए ही नहीं, हमें हर चीज के लिए समझनी है। अगर एक पर्सन को कंट्रीब्यूशन फ्रॉम प्रोविडेंट फंड्स मिलता है, any amount from the provident fund, तो कितना टैक्सेबल होगा, कितना एग्जेम्प्ट होगा, ये समझना है। एक पर्सन को जब आप ग्रेचुटी पे करते हैं तो उसमें से कितना टैक्सेबल है, कितना एग्जेम्प्ट है, ये भी समझेंगे। Similarly pension, similarly retrenchment compensation, and इसके बाद आएगा हमारे पास वॉलेंट्री रिटायरमेंट। तो वॉलेंट्री रिटायरमेंट में क्या होता है, अब एम्प्लॉयर नहीं कह रहा है अपने एम्प्लॉय को कि तुम छोड़कर चले जाओ, अब एम्प्लॉय आया है एम्प्लॉयर के पास, सर मेरा मन नहीं लगता है काम करने का, मैंने बहुत काम कर लिया, अब मैं कुछ अपना बिजनेस करना चाहता हूं, मैं अपने बच्चों के साथ रहना चाहता हूं, मैं फॉरेन ट्रिप पर जाना चाहता हूं, मैं हिंदुस्तान छोड़ के जा रहा हूं, तो मुझे प्लीज आप रिटायरमेंट दे दीजिए, मैं खुद से अपनी रिटायरमेंट मांग रहा हूं, अभी मेरी उम्र नहीं है, अभी कोई ऐसे पैरामीटर नहीं है कि मैं जॉब छोड़ूं, लेकिन मेरा फिर भी मन नहीं है जॉब करने का, तो मुझे प्लीज रिटायरमेंट दे दो। तो वॉलंटरी रिटायरमेंट जब आप लेते हैं, इसको हम कहते हैं वीआरएस, वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम।
तो वहां जो आपको पैसा मिला है उसमें कितना टैक्सेबल होगा, कितना एग्जेम्प्ट होगा, ये भी हमें इसी चैप्टर में समझना है। And the last but not the least is the leave salary. Leave salary में हम क्या करेंगे, एक एम्प्लॉय, वैसे मैं पहले भी आपको बता चुका हूं, एक एम्प्लॉय पूरे जीवन काल में या जॉब के दौरान उन छुट्टियों का मजा नहीं लेता जो छुट्टियां उसे दी गई थी। इसका मतलब वो उन छुट्टियों पर भी ऑफिस में जाता है, काम करता है, ऑफिस के लिए काम करता है। तो जब वो रिटायर होगा, जब वो कंपनी छोड़ के आएगा, तो उसकी कंपनी उसको उन छुट्टियों की भी सैलरी देगी जिन छुट्टियों पर उसने ऑफिस में काम किया था। तो वो छुट्टियां जो उसने नहीं ली थी, अनअवेल्ड लीव्स, उन छुट्टियों के बदले उसे पैसा दिया जाएगा और वो जो पैसा होगा उसके अंदर आपको ढूंढना होगा कितना टैक्सेबल है, कितना एग्जेम्प्ट है। तो इस हिसाब से ये पूरा छह के छह पॉइंट्स हम मिलाकर जब पढ़ेंगे तो वो हमारा पार्ट सी कंप्लीट कहलाएगा। क्लियर? चंचल का एक डाउट है, ले लेते हैं। सर, क्या अगर किसी एम्प्लॉयर को एम्प्लॉय को एम्प्लॉयर जॉब से निकाल देता है तो क्या वो रिटायरमेंट पार्ट बनता है? देखिए, अगर निकालने की वजह से आपको कोई कंपनसेशन दिया जाता है तो वो आपका रिटायरमेंट बेनिफिट है। अगर आपको कंपनसेशन मिला ही नहीं है फिर तो कोई बेनिफिट ही नहीं है। अगर आपको, अगर किसी पर्सन को एम्प्लॉयर धक्के मार के बाहर निकाल दे, जाओ निकल जाओ इस कंपनी से, कल से दिख मत जाना और मैं तुम्हें एक फूटी कौड़ी भी नहीं देने वाला, तो बताइए क्या बेनिफिट है फिर? फिर तो कोई बेनिफिट ही नहीं है। जब मुझे कुछ मिला नहीं तो कोई बेनिफिट ही नहीं। लेकिन ऑन द अदर हैंड ऐसे समझते हैं, एक एम्प्लॉयर को बोला गया देखिए हमारा बिजनेस बड़ा डाउन है, हम ऐसे में आपको अफोर्ड नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम आपको इस तरह से धोखा भी नहीं देंगे, आप एक काम करो, आप ये कंपनी छोड़ के चले जाओ और हम आप, आपके आने वाले छह महीने के नुकसान की भरपाई कर देते हैं, तो हम आपके आने वाले छह महीने बराबर सैलरी आपको अभी पे कर देते हैं, आप अपना घर बैठो, अब आप कंपनी में मत आना। तो वो आपका रिटायरमेंट बेनिफिट है, क्योंकि वहां पर आपको रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन दिया जा रहा है। तो अगर तो आपको कंपनसेशन मिला है तो ही तो आपका बेनिफिट है, अगर आपको कंपनसेशन मिला ही नहीं तो फिर काहे का बेनिफिट? जब बेनिफिट ही नहीं है तो फिर काहे का चैप्टर, और जब चैप्टर ही नहीं है तो फिर किस बात का प्रोविजन? क्लियर? तो डिपेंड करता है चंचल ये इस सिनेरियो पर कि क्या आपका एम्प्लॉयर आपको उसके बदले कुछ पे कर रहा है या नहीं पे कर रहा। अगर तो वो पे कर रहा है तो बेनिफिट है, नहीं पे कर रहा है तो बात ही खत्म हो गई है फिर तो। क्लियर है हम यहां तक?
तो आज जो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, सबसे पहला एलिमेंट वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा ग्रेचुटी। तो जब एक पर्सन रिटायर होता है उसे ग्रेचुटी मिलती है, और ये जो ग्रेचुटी मिलती है वो कब टैक्सेबल होगी, कब एग्जेम्प्ट होगी, कितनी टैक्सेबल होगी, कितनी एग्जेम्प्ट होगी, ये हमें यहां पर समझना है। अब ग्रेचुटी होती क्या है, कई लोगों के मन में सवाल आएगा सर ये ग्रेचुटी बला क्या है। तो ग्रेचुटी एक ऐसा अमाउंट है जो आपको दिया जाता है अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन में लंबे समय तक काम करने के लिए, लंबे समय तक काम करने के बाद एलिजिबल होते हैं। अब ये लंबा समय क्या है, बहुत छोटा सा समय है, पांच साल। कंपनी ये कहती है कि अगर कोई एम्प्लॉय हमारे यहाँ कॉन्टिन्यूअस फाइव ईयर काम कर लेगा, कॉन्टिन्यूअस फाइव ईयर काम कर लेगा, तो क्योंकि उसने हमारे यहाँ एक बहुत अच्छा समय बिताया है, तो जब वो छोड़कर जाएगा हमारी कंपनी को, हम उसको ग्रेचुटी पे करेंगे। याद रखिएगा दोस्तों, ये ग्रेचुटी कंपनी अपनी पॉकेट से नहीं पे करती, ये आपके सीटीसी का ही पार्ट होता है। जब आप कंपनी ज्वाइन करते हैं तो कंपनी में आपकी सीटीसी के अंदर एक ग्रेचुटी एलिमेंट होता है कि हम आपको इतना ग्रेचुटी पे करेंगे, लेकिन जब आप पांच साल काम कर लेंगे तभी हम पे करेंगे। अगर आपने पांच साल से पहले छोड़ दी कंपनी, तो ये जो आपकी ग्रेचुटी थी जो कि हम आपका होल्ड करके बैठे थे, इसे हम आपको पे नहीं करेंगे। मतलब समझिए एम्प्लॉय का कितना बड़ा नुकसान होता है। मान लीजिए एक एम्प्लॉय 20 लाख रुपए के सीटीसी पर ज्वाइन करता है किसी कंपनी को, जिसके अंदर बेसिक 10 लाख है, डीए 5 लाख है, अदर 2 लाख है, ग्रेचुटी 1 लाख है, और बाकी अदर को मैं कर देता हूं 3 लाख, 2 लाख कितना कर दूं, 4 लाख कर देता हूं। तो आपका सीटीसी बन गया है 20 लाख रुपीस। अब ये जो बेसिक है ये तो आपको मिलता रहेगा, डीए है मिलता रहेगा, अदर भी आपको मिलते रहेंगे, लेकिन ये जो 1 लाख रुपए की ग्रेचुटी है इसको हम होल्ड रखेंगे। आपको हर साल हम 20-20 लाख रुपए नहीं देंगे, आपका 1-1 लाख रुपए होल्ड होता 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 अगर 5 साल आपने कंपनी में बिता दिए, अगर आपने 5 साल की सर्विस कंपनी को दे दी, तो हम आपका ये 1-1 लाख 5 सालों का, 1-1 लाख 5 सालों का आपको पे कर देंगे। लेकिन ये भी हम कब पे करेंगे, जब आप कंपनी से रिटायर होंगे।
जब आप कंपनी से रिटायर होंगे। तो आपका हर साल इस तरह से हम ग्रेचुटी वाला कंपोनेंट जोड़ते रहेंगे, जोड़ते रहेंगे, जोड़ते रहेंगे और जब आप कंपनी छोड़ेंगे तब हम आपको दे देंगे। अब एक एम्प्लॉय जो पांच साल से पहले ही कंपनी छोड़ देता है, लीव अर्लियर देन फाइव ईयर, अगर एक एम्प्लॉय पांच साल से पहले कंपनी छोड़ देगा तो कंपनी ने जो पांच सालों से पहले का अमाउंट आपका इकट्ठा कर रखा होगा, होल्ड कर रखा होगा, वो आपको पे नहीं करेगी। तो देखिए एक एम्प्लॉय का नुकसान है। नुकसान क्यों है? उसको बीस लाख रुपए का सीटीसी दिया गया था, लेकिन इस उम्मीद के साथ कि वो पांच साल काम करेगा और अपना पूरा का पूरा बीस लाख निकाल लेगा। लेकिन उसने अगर तीन साल पर, चार साल पर कंपनी छोड़ दी तो जो तीन सालों का या चार सालों का ग्रेचुटी उसका होल्ड कर लिया गया था वो उसे नहीं मिलेगा, क्योंकि पॉलिसी ये कहती है ग्रेचुटी की जब तक आप पांच साल काम नहीं करेंगे कंपनी में कंटिन्यूअस, आपको ग्रेचुटी नहीं मिलेगी। तो ऐसे मैं एक प्रैक्टिकली आपको बता रहा हूं बात, अगर कोई पर्सन चार साल किसी कंपनी में काम कर लेता है तो कहा जाता है कि भैया अब एक साल और कर लियो, एक साल से पहले कंपनी में छोड़ियो, अदरवाइज जो तेरा चार साल की मेहनत का ग्रेचुटी का पैसा था वो डूब जाएगा। तो जनरली ऐसा होता है, मैं ये नहीं कहूंगा हार्ड एंड फास्ट रूल है, बट जनरली ऐसा होता है। अगर किसी एक पर्सन ने किसी कंपनी में चार सवा चार, चार साढ़े चार साल निकाल लिए तो कोशिश करता है कि चलो यार छह महीने और निकाल के इसको पांच साल पूरा कर दिया जाए ताकि मुझे ग्रेचुटी भी मिल जाए। सो ग्रेचुटी क्या है एक बार मेरे साथ यहां देखिएगा। Gratuity is a voluntary payment made by an employer in appreciation of services rendered by the employee. Nowadays, gratuity has become a normal payment applicable to all employee. आजकल एम्प्लॉयर बड़े चालाक हैं, बड़े क्लेवर हो गए हैं, वो आपके सीटीसी में ग्रेचुटी पहले ही डाल के रख देते हैं, क्योंकि उसे पता है एम्प्लॉयर को अगर पांच साल रुक गया तो तो ये पैसे ले जाएगा, और अगर पांच साल से पहले छोड़ के चला गया तो अच्छा है हमारे कुछ पैसे तो बचेंगे। मैं कहता हूं बहुत ज्यादा अमाउंट नहीं भी होगा, कुछ तो बचेगा। तो ऐसे में एम्प्लॉयर बेनिफिट्स में आ जाते हैं। So almost all employers enter into an agreement with employee to pay gratuity. अब आजकल सभी एम्प्लॉयर अपने एम्प्लॉय के साथ ग्रेचुटी पे करने का अग्रीमेंट कर देते हैं। क्लियर है हम इतनी बात पर? यहां तक कोई दिक्कत है किसी को? अगर आपको इतनी बात समझ आ गई है तो एक सवाल का जवाब मेरा दे दीजिएगा। ग्रेचुटी आपको कब मिलती है? जब आपके पांच साल पूरे हो जाते हैं या जब आप कंपनी छोड़कर जाते हैं? ग्रेचुटी आपको मिलती कब है? जब आपके पांच साल पूरे हो जाते हैं या जब आप कंपनी छोड़कर जाते हैं?
कंपनी छोड़ के जाते हैं। लेकिन एलिजिबिलिटी कब आती है? एलिजिबिलिटी कब आती है ग्रेचुटी लेने की? एलिजिबिलिटी कब आती है? पांच साल के बाद आ जाती है। बिल्कुल ठीक है। क्या एक एम्प्लॉय, क्या एक एम्प्लॉय अपने एम्प्लॉयर को ये कह सकता है सर मेरे पांच साल पूरे हो गए, मुझे प्लीज, मुझे प्लीज ग्रेचुटी पे कर दीजिए? क्या एक एम्प्लॉय ये कह सकता है? नहीं कह सकता। सो, मैंने यहां पर जस्ट आपके रेफरेंस के लिए लिख दिया कि ये जो ग्रेचुटी है ये एलिजिबल तो होती है पांच साल के बाद, बट मिलती है at the time of retirement. बिल्कुल ठीक है मयूर, जब वो रिटायर होगा तभी वो बोल सकता है, जब वो कंपनी छोड़ेगा तभी बोल सकता है। आइएगा, now we have to understood what is the taxability of gratuity received at the time of retirement. तो जब आपको ग्रेचुटी मिलेगी, जब आप रिटायर हो, हो रहे होंगे कंपनी से, कंपनी छोड़कर जाएंगे, तो ग्रेचुटी का क्या करा जाएगा? देखिए, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो gratuity received by the employee of a central government, state government और employee of a local authority is fully, fully exempt from tax. देखिए, अगर आप सरकारी नौकर हैं तो आपको ग्रेचुटी जो मिलेगी वो पूरी की पूरी एग्जेम्प्ट कर दी जाएगी। अगर आप सरकारी एम्प्लॉय हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट के या लोकल अथॉरिटी के, तो जब आप रिटायर होंगे आपको जो ग्रेचुटी पे की जाएगी पूरी की पूरी एग्जेम्प्ट हो जाएगी। लेकिन अगर आप प्राइवेट एम्प्लॉय हैं, अदर देन नॉन गवर्नमेंट, मतलब आप अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं या नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, तो वहां पर दो बातें होंगी। पहली बात, employ covered, employ covered under the payment of gratuity act, क्या एम्प्लॉय ग्रेचुटी एक्ट में कवर होते हैं या एम्प्लॉय ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं होते हैं? कवर होने और कवर नहीं होने में क्या डिफरेंस है? क्या आपके एम्प्लॉयर के ऊपर ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल है या नहीं है? अगर एप्लीकेबल है तो इसका मतलब आप ग्रेचुटी एक्ट में कवर हैं। अगर आपके एम्प्लॉयर के ऊपर ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल नहीं है तो आप उसमें कवर नहीं हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा, सर कब एम्प्लॉयर के ऊपर ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल होगा और कब नहीं होगा? तो इसके लिए आपको याद होगा, अगर आप सीए फाउंडेशन क्वालिफाई करके आए हैं तो फाउंडेशन में आपने लॉ के अंदर एक ग्रेचुटी एक्ट पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो आप सिंपली गूगल करिएगा ग्रेचुटी एक्ट, लॉ का एक पार्ट है, मे बी आप अपने आईपीसीसी में शायद पढ़ें, I am not aware about the, about the syllabus of gratuity act whether it is there in the inter और not, but आप गूगल करिएगा ग्रेचुटी एक्ट की एप्लीकेबिलिटी, आपको एक छोटी सी बात पता चलेगी। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में इतने से इतने एम्प्लॉय होते हैं और उनकी सैलरी इतने से इतनी होती है तो उन पर ग्रेचुटी लग जाता है। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन में इससे ज्यादा एम्प्लॉय होते हैं तो ग्रेचुटी लग जाता है। ऐसी आपको कुछ बातें पता चलेंगी, क्योंकि वो मेरे income tax का मतलब नहीं है और मेरे एग्जाम में भी सीधा-सीधा आपको बता दिया जाएगा कि ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल है या नहीं है, तो इसलिए मैं वो बातें आपसे नहीं करूंगा कि कब ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल होगा और कब नहीं होगा। But the point is that अगर आपके एम्प्लॉयर के ऊपर ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल है तो आप ग्रेचुटी एक्ट में कवर्ड हैं। अगर आपके एम्प्लॉयर के ऊपर ग्रेचुटी एक्ट एप्लीकेबल नहीं है तो आप ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं हैं। Clear? So if the employee covered under the payment of gratuity act, then, then least of the following shall be exempt. इसमें से जो भी कम होगा वो हम आपका एग्जेम्प्ट कर देंगे, जो भी कम होगा वो एग्जेम्प्ट कर देंगे। देखिएगा, the amount of actual gratuity received, जितना आपको ग्रेचुटी मिला है वो, और 20 लाख रुपीस और 15 डेज सैलरी, 15 दिन की सैलरी, 15 दिन की salary for each completed year, for each completed year. इसका मतलब जितने साल आपने काम किया है, जितने साल आपने काम किया है कंप्लीटेड ईयर, मान लीजिए आपने 16 साल काम किया है तो 16 साल मल्टीप्लाई बाय 15 दिन की सैलरी, तो जो आपकी 15 दिन की सैलरी बनती है that will be multiply by जितने साल आपने काम किया है।
of service और part thereof in excess of six six month. तो इसका मतलब है कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस और part thereof in excess of six month. It means अगर आपने 16 साल 4 महीने काम किया है तो उसे हम कंसीडर करेंगे 16 साल। अगर आपने 16 साल 5 महीने काम किया है तो उसे हम कंसीडर करेंगे 16 साल। अगर आपने 16 साल 6 महीने काम किया है तो उसे हम कंसीडर करेंगे 17 साल। अगर आपने 16 साल 7 महीने, 8 महीने, 9 महीने काम किया है तो उसे हम कंसीडर करेंगे, उसे हम कंसीडर करेंगे 17 साल। तो 15 दिन की सैलरी ली जाएगी फॉर ईच कंप्लीटेड ईयर। तो अगर जितने साल आपने काम किया उतने साल मल्टीप्लाई बाय 15 दिन की आपकी सैलरी। तो तीन अमाउंट आपके सामने आ गए, जितनी ग्रेचुटी आपको मिली वो, और 20 लाख रुपए की लिमिट, और 15 दिन की salary multiply by each completed year of service in excess of और part thereof in excess of 6 month. तो यहां पर आप एग्जांपल के लिए लिखिएगा 16 year 4 months shall be taken as 16 year, 16 year 7 months shall be taken as 17 year. Clear? बताइए क्लियर है हम यहां तक? मैंने अभी तक आपको क्या बताया? ग्रेचुटी अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय को मिली है तो क्या हो जाएगी? फुल्ली टैक्सेबल। क्या हो जाएगी? Fully exempt. अगर ये मिली है, अगर ये मिली है नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय को तो दो बातें हो सकती हैं। दो बातें क्या हो सकती हैं? Employee covered under gratuity act, क्या एम्प्लॉय ग्रेचुटी एक्ट में कवर है? अगर कवर है तो ग्रेचुटी रिसीव्ड और rupees twenty lakh और fifteen days salary multiply by each completed year of service. Clear है? अब मुझे बताइए पंद्रह दिन की सैलरी, सैलरी का मतलब क्या होगा? पंद्रह दिन की सैलरी लेनी है, पंद्रह दिन की सैलरी लेनी है, सैलरी का क्या मतलब होगा? याद करिए मैंने सैलरी चैप्टर आपको पढ़ाना शुरू किया था, सबसे पहले हमने सैलरी का मतलब समझा था एचआरए में। सैलरी का मतलब एचआरए में क्या होता था? बेसिक प्लस डीए इफ वाला प्लस कमीशन अगर वो फिक्स परसेंटेज ऑफ टर्नओवर है। फिर मैंने आरएफए में आपको सैलरी का मतलब बताया, फिर मैंने और कहीं पर भी आपको सैलरी का मतलब बताया था एंटरटेनमेंट अलाउंस में। इस तरह से हमने तीन जगह पर सैलरी का मतलब समझा था। आज फिर आपके सामने सैलरी का मतलब आ खड़ा हुआ है। पंद्रह दिन की सैलरी लेनी है, सो सैलरी का मतलब क्या होगा? ग्रेचुटी के अंदर सैलरी का मतलब लिया जाएगा। पॉइंट नंबर बी देखिएगा मेरे साथ। ग्रेचुटी के लिए salary means, salary means last drawn salary, जो आपकी लास्ट ड्रॉन सैलरी थी, means basic salary plus DA, और डीए इस बार फुल है, डीए इस बार फुल है, इफ वाला नहीं है, डीए इस बार फुल है, इफ वाला नहीं है। तो जो आपकी लास्ट ड्रॉन, लास्ट ड्रॉन का मतलब है जब आप रिटायर हुए उस समय पर जो आपकी सैलरी चल रही थी, बेसिक प्लस डीए, डीए पूरा वाला, वो जो आपकी सैलरी निकल के आएगी उसका पंद्रह दिन का हिस्सा जो होगा वो लिया जाएगा for the purpose of salary, for the purpose of gratuity. Clear है? क्लियर है हम यहां तक? कोई डाउट है किसी को यहां तक? लेकिन अगर आप कवर नहीं है, अगर आप कवर नहीं है अंडर दी ग्रेचुटी एक्ट तो देखिए क्या बदलाव आएगा। अगर आप कवर नहीं है अंडर दी ग्रेचुटी एक्ट तो क्या बदलाव आएगा देखिएगा। Least of the following shall be exempt, इसमें से जो भी कम होगा वो एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। First, The amount of actual gratuity received, जितना आपको ग्रेचुटी मिला, ये वहां पर भी था, ये यहां पर भी है। देखिए पहला पॉइंट यहां पर भी सेम है, यहां पर भी सेम है। 20 लाख रुपए की लिमिट यहां पर भी थी, यहां पर भी थी, लेकिन फर्क कहां पर है? थर्ड पॉइंट में। ध्यान से पढ़िएगा, थर्ड पॉइंट क्या कहता है? Half month salary for each completed year of service. Half month salary for each completed year of service. अब मुझे बताइए, ऊपर वाले पॉइंट को पढ़ने के बाद और नीचे वाले पॉइंट को पढ़ने के बाद आपको क्या डिफरेंस क्लिक कर रहा है आपके माइंड में? क्या एक डिफरेंस है जो आपको मोटे मोटे तौर पर दिखाई दे रहा है कि ऊपर जहां पर एम्प्लॉय कवर था ग्रेचुटी एक्ट में तो क्या लिखा था, और जहां पर वो कवर नहीं है ग्रेचुटी एक्ट में तो क्या लिखा हुआ है? थर्ड पॉइंट में डिफरेंस बताने की कोशिश करिएगा मुझे। Third point, only third point बताइएगा। बिल्कुल ठीक है प्रीतल। एक्सेस ऑफ सिक्स मंथ मतलब पंद्रह दिन की सैलरी, पंद्रह दिन भी तो हाफ मंथ ही होता है भाई, पंद्रह दिन भी तो हाफ ही मंथ होता है। ये फर्क नहीं है, फर्क है यहां पर ईच कंप्लीटेड ईयर के बाद जो छह महीने वाला साल होगा, जो छह महीने के ऊपर वाला साल होगा, उसे भी आप पूरा साल मानोगे, लेकिन यहां ऐसा नहीं है। अगर यहां पर मैंने सोलह साल, मैंने सोलह साल चार महीने काम किया, वो भी सोलह लिया जाएगा। अगर मैंने सोलह साल सात महीने काम किया, वो भी सोलह ही लिया जाएगा। ये एक फर्क है यहां पर। क्लियर? बिल्कुल ठीक है आपका आंसर चंचल। छह महीने के ऊपर वाले को ईयर मानते हैं ऊपर वाले पॉइंट में, बट नीचे वाले केस में हम उसे ईयर नहीं मानेंगे। दूसरा फर्क एक और है, आगे समझिएगा, नेक्स्ट पेज पर दिया गया है। यहां पर जब पंद्रह दिन की सैलरी निकाली जाएगी तो वो पंद्रह दिन की सैलरी निकालने के लिए सैलरी का जो मतलब होगा वो बेसिक सैलरी होगा और डीए होगा, लेकिन इस बार डीए कौन सा होगा? Forming part of the retirement benefits. Forming part of the retirement benefit shall be the meaning of salary for the purpose of calculation of gratuity when the employee is not covered under the Payment of Gratuity Act. Clear है? तो ऊपर वाले में बेसिक प्लस डीए पूरा था, इस वाले केस में बेसिक प्लस डीए और डीए इफ वाला ही लिया जाएगा। और एक और बात समझिएगा, एवरेज सैलरी लेनी है आपको जब पंद्रह दिन की, तो कैसे लेंगे? Average salary in this case would mean the average of the retirement benefit salary for the last ten months immediately preceding the month of retirement. तो जिस दिन आपकी रिटायरमेंट हो रही है उसके पिछले दस महीने की जो सैलरी है उसके बेसिस पर आपकी एवरेज सैलरी निकाली जाएगी। जबकि जबकि जब आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी कवर्ड में थे तो आपने क्या लिया था, केवल पिछला ड्रॉन पकड़ा था। जब आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर थे तो केवल आपने पिछला ड्रॉन पकड़ा था, लेकिन जब आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं है तो आप पिछले दस महीनों की सैलरी निकालेंगे और उस दस महीनों की सैलरी को फिर एवरेज करते हुए पंद्रह दिन की सैलरी कंप्यूट करेंगे, हाफ महीने की सैलरी कंप्यूट करेंगे। बताइए ये बात आपको क्लियर क्लियर हुई है? क्वेश्चन से तो और क्लियर होगी, बट आपको मोटा मोटा एक फर्क पता चल रहा है क्या हो रहा है। जब आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर हैं, फिर से बता रहा हूं, जब आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर हैं तो वहां पर आपकी जो सैलरी का मतलब है वो बेसिक प्लस डीए, डीए पूरा वाला, और उसके अंदर भी जो सैलरी का मतलब है वो पिछली, जो ठीक पिछली आप सैलरी ड्रॉ कर रहे थे, लास्ट ड्रॉन, लास्ट ड्रॉन का मतलब है रिटायरमेंट के समय पर जो आप सैलरी ले रहे थे केवल वो ली जाएगी पंद्रह दिन की। लेकिन जब आप पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं है तो यहां पर सैलरी का मतलब है बेसिक प्लस डीए, डीए कौन सा वाला, इफ वाला, इफ वाला। और दूसरी बात, जो यहां पर पंद्रह दिन की सैलरी, आधे महीने की सैलरी की बात हो रही है, वो लास्ट ड्रॉन नहीं है, वो लास्ट ड्रॉन नहीं है, वो पिछले दस महीने की सैलरी निकालो, पिछले दस महीने की सैलरी निकालो, उसको एवरेज करो, उसको एवरेज करो, उसको एवरेज करो। इसका मतलब समझने की कोशिश करिएगा, एम्प्लॉय अगर कवर्ड वाले में है, उसकी अप्रैल में सैलरी है बीस हजार, दिसंबर में सैलरी है पच्चीस हजार, और जनवरी में वो रिटायर हो गया, जनवरी में वो रिटायर हो गया, तो हम क्या करेंगे, हम इस पच्चीस को पकड़ेंगे, क्योंकि हमें क्या पकड़ना है, लास्ट ड्रॉन, हमें पकड़ना है लास्ट ड्रॉन, और लास्ट ड्रॉन कितनी थी, पच्चीस हजार। तो हम पच्चीस हजार के बेसिस पर पंद्रह दिन की सैलरी लेंगे, पंद्रह बटे तीस कर देंगे। क्लियर? लेकिन अगर एम्प्लॉय कवर्ड नहीं है, कवर्ड नहीं है, तो उस केस में अगर उसकी अप्रैल में सैलरी थी बीस हजार और दिसंबर में उसकी सैलरी थी पच्चीस हजार, तो हमें केवल पच्चीस नहीं पकड़ना है, हमें पच्चीस के साथ साथ पिछले दस महीने जाने हैं, पिछले पिछले दस महीनों पे जाना है, उन दस महीनों की सैलरी का टोटल करना है, उस टोटल को दस से डिवाइड करना है ताकि एक महीने का एवरेज आ जाए, एक महीने का एवरेज आ जाए। और वो जो एवरेज आएगा, वो जो एवरेज आएगा उसे आप लेंगे हाफ महीने की सैलरी, मतलब उसे आप लेंगे वन बाय टू। तो ये एक बेसिक डिफरेंस है दोनों में। और एक तीसरा डिफरेंस वो तो है ही कि वहां पर छह महीने के ऊपर वाले को पूरा एक साल मान लेना, जबकि नोट कवर्ड वाले में अगर पूरा एक साल है तभी वो पूरा एक साल है, छह महीने, सात महीने, आठ महीने पर वो पूरा साल नहीं माना जाएगा। ये तीन डिफरेंस हैं, ये तीन डिफरेंस है कवर्ड और नॉट कवर्ड में। यहां आप चाहें तो लिख सकते हैं, मैं लिखवा देता हूं, कवर्ड, नॉट कवर्ड। पहला डिफरेंस, सैलरी बेसिक लेना है प्लस डीए लेना है फुल, जबकि यहां पर बेसिक लिया जाएगा प्लस डीए लिया जाएगा और कौन सा वाला लिया जाएगा, केवल इफ वाला। ये डिफरेंस आपको ना एग्जामिनेशन में रिवीजन के टाइम पर बड़े आसान लगेंगे, मतलब फिर आप क्या करेंगे, केवल इस चार्ट को देखेंगे और आपका पूरा सेक्शन निकल जाएगा एक ही बार में, और जो आप सिली मिस्टेक्स कर सकते हैं वो भी खत्म हो जाएंगी। दूसरा डिफरेंस क्या है, कवर्ड वाले में लास्ट ड्रॉन सैलरी पकड़नी है, जबकि नॉट कवर्ड वाले में last ten months average salary लेनी है। तीसरे में, तीसरा क्या फर्क बताया मैंने आपको, यहां पर in excess of six month, in excess of six month shall be taken as full year, यहां पर only completed year shall be taken. अब क्लियर है मयूर, अब क्लियर है? आइएगा वापस बुक पर।
क्वेश्चन नंबर 24 देखिएगा मेरे साथ। पी रिटायर ऑन चार एक दो हजार बाईस। पी जो है रिटायर हो गया कब? 4 जनवरी 2022 को, after serving ABC limited for a period of 16 year and 11 month. 16 साल 11 महीने काम करने के बाद वो फाइनली पी रिटायर हो गया। कौन सी कंपनी से? एबीसी लिमिटेड से। At the time of retirement, जब वो रिटायर हुआ, his basic salary was 44,000 per month. जब वो रिटायर हुआ तब उसकी सैलरी 44,000 थी, जब वो रिटायर हुआ। And he was also entitled to dearness allowance of rupees 8,000 per month. जब वो 44,000 की सैलरी ले रहा था उसके साथ 8,000 रुपये उसे डीए भी मिल रहा था। ऑन हिज रिटायरमेंट, जब वो रिटायर हुआ, ही रिसीव 6 लाख एज ग्रेचुटी। उसने 6 लाख रुपए की ग्रेचुटी ले ली। Compute the amount of gratuity exempt from tax and the amount to be included in the gross salary. बताइए कितना अमाउंट उसका ग्रेचुटी का एग्जेम्प्ट करेंगे और कितना अमाउंट उसकी इनकम में इंक्लूड करेंगे। He is covered under the payment of gratuity act. Exam में आपको बता दिया जाएगा कि आप ग्रेचुटी एक्ट में कवर हो या नहीं हो। सर एक बारी वही स्लाइड दिखा दीजिए जो आपने डिफरेंस में लिखी थी। ये लीजिए चंचल, कर दें चेंज। चलिए वापस आइए क्वेश्चन पर। मुझे बताइए, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले क्वेश्चन में आपको डीए दिया गया है, डीए दिया गया है 8000 पर मंथ। ये इफ वाला है या फुल वाला है? इसे मैं इफ मान सकता हूं क्या? क्वेश्चन में 8000 का डीए है, क्या ये इफ वाला है? हाँ फुल तो है प्रीतल, फुल तो है, एग्री, फुल डीए है, बट क्या इसे मैं इफ मानूं या नहीं मानूं?
क्या मैं इसे इफ मानूं या नहीं मानूं? नहीं मानेंगे। ये बात मैंने आपको बता रखी है पहले ही। जब तक क्वेश्चन ना बोले डीए कैसा है तो आप मानेंगे नॉट इफ है, not part of retirement benefit है। जब तक डीए ना बोले वो not part of retirement benefit है, ठीक है, या not in terms of employment है। तो एक ही मतलब है, not a part of retirement benefit और not in terms of employment, एक ही मतलब है उसका। आइएगा मेरे साथ, क्वेश्चन नंबर हम कौन सा कर रहे हैं, 24। कंप्यूटेशन ऑफ ग्रेचुटी एग्जेम्पशन। बताइए एग्जेम्पशन के लिए तीन लिमिट्स आपको दी हुई हैं, ग्रेचुटी रिसीव्ड और रुपीस ट्वेंटी लाख और fifteen days salary multiply by each completed year of service. हाँ जी, ग्रेचुटी कितनी मिली आपको? आपको ग्रेचुटी कितनी मिली? छह लाख रुपए और रुपीस ट्वेंटी लाख और पंद्रह दिन की सैलरी, पंद्रह दिन की salary for each completed year of service. और सैलरी का मतलब क्या लेंगे यहां पर? सैलरी का मतलब क्या लेंगे यहां पर? बेसिक प्लस डीए। डीए पूरा वाला या इफ वाला? फुल वाला। और ये भी कौन सा लेंगे हम? लास्ट ड्रॉन। ये भी हम कौन सा लेंगे? लास्ट ड्रॉन। तो बताइए लास्ट ड्रॉन आपको बेसिक कितना मिलता था? चवालीस हजार। डीए कितना मिलता था? आठ हजार। तो टोटल कितना मिलता था आपको? चवालीस और आठ, बावन हजार। पंद्रह दिन की सैलरी निकालने के लिए क्या करेंगे? पंद्रह बटे तीस, तो कितना आ जाएगा? छब्बीस हजार। छब्बीस हजार आ जाएगा। मल्टीप्लाई बाय कितने साल लूं बताइए क्वेश्चन के हिसाब से कितने ईयर लूं, सोलह साल या सत्रह साल? सोलह साल या सत्रह साल?
सत्रह साल ले लो सर, तो छब्बीस हजार इंटू सत्रह कितना आ गया? Four lakh forty two thousand, whichever is least. But इससे तो आपका आंसर मैच नहीं होगा, इससे तो आपका आंसर मैच नहीं होगा। एक मिनट रुकिएगा, क्या हमने कुछ स्किप किया है या कहीं अमाउंट में इशू है? हम्म, बताइए प्रीथल क्या कह रहे हैं पर मंथ? रुकिए मैं बताता हूं आपको एक्चुअली क्या इशू है, सुनिएगा मेरे साथ, वापस आइएगा यहाँ पर। नहीं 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 प्रीथल, मैं बताता हूं आपको, सुनिएगा। ये जो पंद्रह दिन की सैलरी है ना, पंद्रह दिन की सैलरी यहां पर लिखिएगा, ये पॉइंट मिस हो गया यहां लिखे होने से, यहां लिखिएगा स्टार डाल के, fifteen days salary shall be computed, या रुकिए मैं इसको दूसरी जगह पर लिखवा देता हूं आपको, यहाँ स्पेस कम है, यहां लिखिएगा आप, एरो डाल के यहां लिखिए फिफ्टीन डेज सैलरी।
ये जो सैलरी निकाली जाएगी वो आपकी पंद्रह बटे छब्बीस से निकाली जाएगी। मतलब मैंने जो यहाँ पर क्या किया है, पंद्रह बटे तीस किया है ना, ये तीस नहीं आएगा। ग्रेचुटी एक्ट में अगर आप कवर हैं तो आपकी पंद्रह दिन की सैलरी ली जाएगी पंद्रह बटे छब्बीस से। तो ये पंद्रह दिन की सैलरी निकालने के लिए आप पंद्रह दिन कैसे निकालेंगे, तो आपको पूरे महीने की सैलरी को डिवाइड करना होगा ट्वेंटी सिक्स से और मल्टीप्लाई करना होगा पंद्रह से। अब आपको लगेगा बड़ा अजीब सा रूल है कि पंद्रह दिन की सैलरी को डिवाइड छब्बीस से क्यों करें, जबकि महीने में तो तीस या इकतीस दिन होते हैं। बट ऐसा ग्रेचुटी एक्ट में लिखा हुआ है कि अगर आपके ऊपर ग्रेचुटी एक्ट कवर है तो पंद्रह दिन की सैलरी के लिए आपको पंद्रह बटे छब्बीस करना है, ना कि पंद्रह बटे तीस या इकतीस करना है। ठीक है, अब आइए इस अमाउंट को फिर से कैलकुलेट कर लीजिए। बावन हजार इंटू पंद्रह डिवाइडेड बाय ट्वेंटी सिक्स, तो ये अमाउंट आएगा आपका थर्टी थाउजेंड। और ये जो थर्टी थाउजेंड है ये मल्टीप्लाई होगा वापस से कितने से, सत्रह से, तो ये अमाउंट आपका आएगा फाइव लाख टेन थाउजेंड। अब बताइए whichever is least, whichever is least पांच लाख दस हजार, तो ये पांच लाख दस हजार क्या है, टैक्सेबल है एग्जेम्प्ट है? टैक्सेबल है या एग्जेम्प्ट है? एग्जेम्प्ट है। तो टैक्सेबल कितना होगा, टैक्सेबल कितना होगा, छह लाख माइनस पांच लाख दस हजार, नब्बे हजार रुपये आपका टैक्सेबल कर दिया जाएगा। क्लियर है? तो इस बात को आप यहां लिख लीजिएगा, पंद्रह दिन की सैलरी का मतलब होगा पंद्रह बटे छब्बीस। ये I don't know कैसे रह गई, अच्छा लिखी तो हुई है, अरे यार आप भी देखते नहीं हो, देखो लिखी हुई है मैंने, वही मैं सोचूं ये बात लिखी होने से कैसे रह सकती है। So while calculating 15 days salary, total number of days in a month shall be taken as 26 in case of a C. In इस लाइन को छोड़ दीजिएगा, यहां तक पढ़िएगा 26 डेज तक, 26 डेज तक वाली लाइन पढ़िएगा, ठीक है। तो ये लाइन मैंने लिखी हुई है, नहीं भी लिखेंगे तो भी चलेगा। मैं बड़ी देर से यही कंफ्यूज था कि ऐसा हो कैसे गया कि मैंने लाइन ना लिखी हुई हो बुक में। बताइए यहां तक डाउट है किसी को?
हाँ जी, एनी डाउट है? कोई डाउट है किसी को? एनी डाउट? कोई डाउट नहीं है? आइएगा एक और बात, इस लाइन को अब पढ़िएगा मेरे साथ। ये जो पंद्रह बटे छब्बीस है, अगर आपका ये सीजनल एस्टेब्लिशमेंट होगा, सीजनल एस्टेब्लिशमेंट जो सीजन बाय सीजन काम करता है, तो सेवन डेज लिए जाएंगे for the calculation of salary instead of fifteen days. तो अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन सीजनल है तो वहां पर आप जो सैलरी लेंगे वो पंद्रह बटे छब्बीस नहीं करेंगे, वहां पर आप सेवन बाय ट्वेंटी सिक्स करेंगे, वहां पर आप सेवन बाय ट्वेंटी सिक्स करेंगे। क्लियर? और एक और पॉइंट पढ़ लीजिएगा, point number C, in case of a piece rated employee salary shall be computed on the basis of average of the total wages received by such employee for a period of three months immediately preceding uh, the termination of their employment. तो अगर आपका एम्प्लॉय पीस रेटेड पर काम करता है, पीस रेटेड का मतलब जितना वो काम करता है उतनी उतनी सैलरी उसे मिल जाती है, जितना वो काम करता है उतनी उतनी सैलरी लेके वो अपना काम ले जाता है, मतलब आवरली बेसिस पर उसे सैलरी मिलती है, उसे प्रोडक्शन बेसिस पर सैलरी मिलती है। तो ऐसे में अगर आपका एम्प्लॉय पीस रेटेड एम्प्लॉय है तो आपको लास्ट ड्रॉन नहीं लेनी है, फिर उस केस में आपको पिछले तीन महीनों की सैलरी उठानी है for the purpose of calculation of for the purpose of calculation of gratuity. Clear? Clear है यहां तक? इसके बाद देखिएगा एक छोटी सी बात और समझिएगा। मैंने आपको ग्रेचुटी एग्जेम्पशन के लिए क्या बताया? मैंने आपको ग्रेचुटी एग्जेम्पशन के लिए एक लिमिट बताई कि जितनी आपको ग्रेचुटी रिसीव होगी, जितनी आपको ग्रेचुटी रिसीव होगी वो लेंगे, बीस लाख रुपए की लिमिट लेंगे, और तीसरे नंबर पर पंद्रह बटे छब्बीस दिन के हिसाब से आपकी सैलरी लेंगे। इन तीनों में से जो भी कम होगा, इन तीनों में से जो भी कम होगा वो हम आपका एग्जेम्प्ट कर देंगे।
अब एक व्यक्ति, एक पर्सन क्या अपने पूरे जीवन काल में एक ही बार रिटायरमेंट लेगा या वो मल्टीपल रिटायरमेंट्स ले सकता है? ले सकता है। एक एम्प्लॉय के यहाँ काम करेगा, छह साल काम करने के बाद छोड़ देगा, छह साल में उसे ग्रेचुटी मिल जाएगी, ग्रेचुटी की एग्जेम्पशन ले लेगा। और मुझे बताइए, विच एवर इज लीस्ट के हिसाब से मैं कहता हूं, मोटा मोटा मान के चलता हूं कि 20 लाख रुपए से कम ही उसका एग्जेम्पशन आएगा। तो मान लीजिए छह साल में उसकी छह लाख रुपए ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट हो गई। फिर छह साल बाद उसने किसी दूसरी कंपनी को ज्वाइन किया, वहां पर छह सात साल काम किया, वहां से ग्रेचुटी ली, एग्जेम्पशन ले ली। फिर ऐसे करते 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 वो तीन चार पांच कंपनियों में छह छह सात सात साल काम करा और ग्रेचुटी लेके एग्जेम्पशन लेता गया, लेता गया, लेता गया। मुझे बताइए, क्या लॉ मेकर, लॉ मेकर अगर आप लॉ बना रहे हैं तो यहां पर जो आपने 20 लाख रुपए लिमिट रखी है, क्या ये अपने आप में एक मैक्सिमम लिमिट है या अपने आप में एक मिनिमम लिमिट है? मतलब एक एम्प्लॉय की पूरे जीवन पर्यंत कितनी ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट हो सकती है? क्या मैं ये कह सकता हूं कि वो 20 लाख रुपए अमाउंट है जो कि उसको एग्जेम्पशन में मिल सकती है? क्योंकि देखिए लॉ क्या कहता है, whichever is lower, whichever is lower. तो अगर मैं इसको अपोजिट पढ़ूं, अगर मैं इसको अपोजिट पढ़ूं तो क्या मतलब है कि 20 लाख रुपए से ज्यादा आपको एग्जेम्पशन नहीं दी जाएगी। कम से कम आपको कम से कम कितनी एग्जेम्पशन दे दी जाएगी? कम से कम 20 लाख रुपए तक की आपको एग्जेम्पशन दे दी जाएगी। ये बात क्लियर है? जब मैं कहता हूं विच एवर इज लोअर तो इसका मतलब है कि अगर यहां पर मान लीजिए अमाउंट 21 लाख आ गया और यहां पर अमाउंट अगर मान लीजिए 30 लाख आ गया तो मैं आपको एग्जेम्पशन कितनी दूंगा? मैं आपको 20 लाख रुपए की ही एग्जेम्पशन दूंगा। अगर मान लीजिए यहां पर पहले वाले पॉइंट में अमाउंट 30 लाख आ गया, थर्ड वाले पॉइंट में अमाउंट 40 लाख आ गया, तो भी मैं आपको एग्जेम्पशन कितनी दूंगा? मैक्सिमम, मैक्सिमम और मैक्सिमम मैं आपको एग्जेम्पशन दूंगा केवल और केवल 20 लाख रुपए की। यस और नो? यस। अब एक बात बताइए, एक एम्प्लॉई छह साल एक कंपनी में काम करके आया, छह सात लाख रुपए की ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट करवा के ले गया, फिर दूसरी कंपनी में छह सात साल काम करने बैठा, वहां से छह सात लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले गया, और ऐसा करके चार या पांच बार उसने एग्जेम्पशन ले ली और ओवरऑल एग्जेम्पशन उसकी 20 लाख रुपए से ज्यादा चली गई। तो क्या लॉ मेकर यही चाहते थे कि आप बार बार कंपनी बदलें और बार बार एग्जेम्पशन लें, या लॉ मेकर ये चाहते थे कि ये जो 20 लाख रुपए की हमने लिमिट सेट करी है ये आपके पूरे जीवन काल के लिए होगी, चाहे आप एक कंपनी में काम करें या चाहे आप मल्टीपल कंपनीज में काम करें?
ऑब्वियसली सेकंड वाली अप्रोच लॉ मेकर चाहते थे। लॉ मेकर आपके ऊपर 20 लाख रुपए की लिमिट सेट करना चाहते हैं, वो ये नहीं चाहते आप हर कंपनी के लिए एग्जेम्पशन ले जाएं। अब समस्या कहां खड़ी हुई है? समस्या ये है, मैं जॉब वन में गया, वहां से मैंने 6 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले ली। मैं जॉब वन में गया, मैंने 6 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले ली। अब मैं जॉब टू में गया, अब मैं जॉब टू में गया, वहां से भी मैंने 8 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले ली, 8 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले ली। अब मैं जॉब थ्री में आ गया, मैं जब जॉब थ्री में आ गया तो यहां पर मेरे को 20 लाख रुपए की लिमिट है, लेकिन अगर मैं 20 लाख से कंपैरिजन करूंगा तो तो मेरे 20 लाख रुपए तक की एग्जेम्पशन मुझे मिल जाएगी। तो ऐसे में मुझे 20 लाख की एग्जेम्पशन ना मिले, मुझे 20 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ना मिले तो क्या करना पड़ेगा? क्या करूं मैं फॉर्मूले के अंदर ऐसा क्या छेड़ाखानी करूं, क्या मैनिपुलेशंस करूं, क्या चेंजेस करूं जिससे कि ये इंश्योर हो जाए कि मुझे 20 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ना मिले, पूरे 20 की ना मिले। जो मेरी एग्जेम्पशन ऑलरेडी मिल चुकी है वो मेरे को पहले ही मिल चुकी है, उसको कोई चेंजेस ना करे जाए और नई एग्जेम्पशन मेरी 20 लाख रुपए से ऊपर ना पहुंच जाए। तो क्या करूं मैं? मेरे पास एक रास्ता है। ये जो 20 लाख रुपए की आप मॉनेटरी लिमिट सेट करते हो, इसे रिड्यूस कर दो उस एग्जेम्पशन से जो आप पहले ही क्लेम कर चुके हो, और फर्दर इसको रिड्यूस कर दो उस एग्जेम्पशन से जो आप पहले ही क्लेम कर चुके हो। इससे क्या होगा, आपका अमाउंट बचेगा 20 में से 6 माइनस 8, तो कितना बचा? 6 लाख। इससे ये इंश्योर होगा कि जब आप जॉब नंबर 3 में एग्जेम्पशन लेने की बात करोगे तो वहां आपकी मैक्सिमम एग्जेम्पशन 6 लाख रुपए से ज्यादा नहीं होगी। तो जब आप जॉब नंबर 3 में एग्जेम्पशन लेने की बात करेंगे तो वहां आपकी एग्जेम्पशन 6 लाख से ज्यादा नहीं होगी। तो देखिए 6 लाख आपका ऑलरेडी एग्जेम्प्ट हो चुका था, 8 आपका ऑलरेडी एग्जेम्प्ट हो चुका था। अब आप मैक्सिमम एग्जेम्पशन कितनी क्लेम कर पाएंगे? केवल 6 लाख रुपए की। तो 6 यहां पर मिल गए, आपका मैक्सिमम एग्जेम्पशन कितना आ पाएगा? 20 लाख रुपए। जबकि अगर मैं ऐसा ना करता, अगर मैं ऐसा ना करता तो मैं गलती से, जानबूझ के नहीं, गलती से ज्यादा एग्जेम्पशन क्लेम कर जाता, जो कि लॉ मेकर्स नहीं चाहते। लॉ मेकर्स चाहते हैं मैक्सिमम एग्जेम्पशन आपको दी जाएगी केवल और केवल 20 लाख रुपए। ये एक आदमी की एग्जेम्पशन है, एक कंपनी की एग्जेम्पशन नहीं है, एक व्यक्ति की एग्जेम्पशन है।
तो एक व्यक्ति 20 लाख रुपए से ज्यादा एग्जेम्पशन ना ले पाए, इसके लिए लॉ मेकर्स ने स्पेशल पॉइंट डाला और ये बोला कि अगर कोई पर्सन ऑलरेडी एक बार ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट करवा चुका है और वो दोबारा ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट करवाने जाएगा तो जो 20 लाख रुपए की लिमिट हमने सेट करी है आपकी, उस लिमिट को हम उस अमाउंट से कम कर देंगे जितना आप पहले एग्जेम्पशन ले चुके हैं। और तीसरी बार एग्जेम्पशन लेने जाओगे तो जितनी पहले दो बार आप एग्जेम्पशन ले चुके हो वो माइनस कर देंगे। चौथे बार आप एग्जेम्पशन लेने जाओगे तो पहली तीन बारों में जो आपको एग्जेम्पशन मिल चुकी है वो हम रिड्यूस कर देंगे। सपोज करिए एक पर्सन पहली जॉब में 12 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले चुका है, एक पर्सन फर्स्ट जॉब में 12 लाख रुपए एग्जेम्प्ट करवा चुका है, दूसरी जॉब में 5 लाख रुपए एग्जेम्प्ट करवा चुका है, तीसरी जॉब में तीसरी जॉब में 2 लाख रुपए की एग्जेम्पशन ले चुका है। तो बताइए फोर्थ फोर्थ वाली जॉब से जब वो रिटायरमेंट लेगा तो उसकी मॉनेटरी लिमिट कितनी सेट करोगे आप? कितनी लिमिट सेट करोगे उसकी? 1 लाख। अब वो फिफ्थ जॉब में चला गया, फिफ्थ वाली जॉब, यहां भी वो 6 साल काम करके आया। अब यहां पर मॉनेटरी लिमिट कितनी सेट करेंगे आप? यहां पर आप कितनी मॉनेटरी लिमिट सेट करेंगे? निल। और जैसे ही आप कहते हैं निल, जैसे ही आप कहेंगे निल, तो देखिए ग्रेचुटी रिसीव्ड मान लीजिए 10 लाख, मान के चलते हैं 10 लाख, लिमिट कितनी? निल, और 15/26 दिन की सैलरी। तो बताइए whichever is lower, whichever is lower में क्या आएगा रिजल्ट? निल। इसका मतलब अब लॉ मेकर ने ये इंश्योर कर दिया, ये इंश्योर कर दिया कि आपको 20 लाख रुपए से ऊपर हम एग्जेम्पशन लेने नहीं देंगे, आपको 20 लाख रुपए से ऊपर हम एग्जेम्पशन लेने नहीं देंगे। ये बात यहां से क्लियर हो गई होगी। आइएगा मेरे साथ एक पॉइंट पढ़िएगा। Where reduction, reduction of exemption, this provision applies to an employee who has retired earlier and gratuity was paid to him upon his retirement and some exemption was allowed to such employee under section 1010. If such employee retire again after resuming the work, exemption can be claimed under section 1010 in respect of gratuity received again, but, but limit of 20 lakh shall be reduced by the amount of exemption allowed earlier under section 1010. तो जो एग्जेम्पशन आपको पहले मिल चुकी है उस एग्जेम्पशन से हम आपकी लिमिट को कम कर देंगे और फिर हम आपकी एग्जेम्पशन की वर्किंग करेंगे।
आई होप ये बात क्लियर हो गई होगी आपको। कोई कंफ्यूजन है किसी को? आइएगा पॉइंट नंबर वन पढ़िएगा। No exemption from gratuity is allowed if relationship of employer and employee does not exist. तो अगर आपको ग्रेचुटी मिल रही है लेकिन आपको जो ग्रेचुटी पे कर रहा है उसके बीच में और आपके बीच में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं है, तो वो ग्रेचुटी में आपको एग्जेम्पशन नहीं दी जाएगी। अब आपके माइंड में एक सवाल आएगा, सर जब पैसा देने वाले और लेने वाले के बीच में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप ही नहीं है तो ग्रेचुटी कैसे आएगी? ग्रेचुटी तो सैलरी में ही मिलती है। बट ऐसा नहीं है, ग्रेचुटी आपको एलआईसी में भी मिलती है और एलआईसी में जो एजेंट होते हैं वो एलआईसी के एम्प्लॉय नहीं होते। एलआईसी में जो एजेंट्स होते हैं वो एलआईसी के एम्प्लॉय नहीं होते, बट एजेंट्स को भी ग्रेचुटी मिलती है। तो अगर आपको ग्रेचुटी मिली है जहां पर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय रिलेशनशिप नहीं है, उस केस में उस केस में जो एग्जेम्पशन की हमने बातें कही या पढ़ी वो आपको नहीं दी जाएगी। उस केस में आपकी पूरी की पूरी ग्रेचुटी आपकी इनकम बन जाएगी। That is example, gratuity paid by LIC to its agent fully chargeable to tax. Next point देखिएगा, If gratuity is received by employee during the continuity of his job, such gratuity shall be fully taxable in the hands of all kind of employee. अब आपने अपने एम्प्लॉयर के पास रिक्वेस्ट करी, सर मेरे पांच साल सर्विस के पूरे हो गए हैं लेकिन मैं रिटायरमेंट नहीं लेना चाहता, प्लीज मुझे ग्रेचुटी पे कर दीजिए। आपका एम्प्लॉयर चाहे तो आपको वो ग्रेचुटी पे कर सकता है, कर सकता है, लेकिन अगर वो ऐसा करता है तो जो एग्जेम्पशन हमने पढ़ी है और समझी है वो एग्जेम्पशन आपको नहीं दी जाएंगी। उस केस में आपके हाथ में पूरा का पूरा ग्रेचुटी टैक्सेबल कर दिया जाएगा, चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं चाहे आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आपको पूरी ग्रेचुटी पर income tax पे करना पड़ेगा। No benefit of exemption will be available if you withdraw the gratuity before the retirement. During the continuity of job, if you withdraw your gratuity, then you have to pay the full tax on that gratuity. Clear?
कभी-कभी ऐसा होता है एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है, एम्प्लॉय जॉब के दौरान डेथ हो जाती है, पास अवे हो जाता है एम्प्लॉय, तो उसके जो पैसा होता है वो उसके परिवार वालों को मिलता है, तो उसकी ग्रेचुटी भी उसके परिवार वालों को मिलेगी। बिना प-, बिना पढ़े बताइएगा मुझे, बिना पढ़े बताइएगा, एक एम्प्लॉय की डेथ हो गई, उसके घर वालों को ग्रेचुटी मिली है, घर वालों को ग्रेचुटी मिली है, क्या ये ग्रेचुटी घर वालों के हाथ में टैक्सेबल होगी या नहीं होगी? सोच के बताइएगा बिना पढ़े। एम्प्लॉय की डेथ हो गई है, एम्प्लॉय का ग्रेचुटी उसके घर वालों को दिया गया है, क्या घर वाले उस पर टैक्स देंगे या नहीं देंगे? मयूर कह रहे हैं नहीं देंगे, प्रीथल कह रही है नहीं देंगे। क्यों नहीं देंगे भाई? मतलब आपका दिल पिघल गया है क्या ये डेथ वर्ड सुन के कि एम्प्लॉय की डेथ हो गई है तो उसके घर वालों को जो ग्रेचुटी मिलेगी, बेचारा वैसे ही डेथ में चला गया है तो अब घर वालों से टैक्स नहीं लेंगे। लॉ इन इमोशंस पर नहीं चलेगा। लॉ कहता है घर वाले भी टैक्स देंगे। अगर एम्प्लॉय की डेथ हो गई है और ग्रेचुटी उसके घर वालों को मिल रही है, घर वाले भी टैक्स देंगे। अब मैं पूछता हूं, घर वाले जब टैक्स देंगे तो कौन से हेड में देंगे? कौन से हेड में देंगे? इनकम Under Head सैलरी में देंगे या किसी और हेड में देंगे? इनकम Under Head सैलरी या किसी और हेड में? अदर हेड में देंगे, बिल्कुल ठीक है, अदर सोर्सेज में देंगे। सैलरी में क्यों नहीं देंगे? Because there is no employer employee relationship between the payer and payee. पैसा देने वाला है एम्प्लॉयर, लेकिन रिसीव करने वाला इस बार एम्प्लॉय नहीं है, एम्प्लॉय के फैमिली मेंबर है। तो ऐसे में ये income family member salary head में टैक्स नहीं पे कर सकते, वो जो टैक्स पे किया जाएगा वो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में पे किया जाएगा। अब मुझे ये बताइए, क्या एग्जेम्पशन मिल जाएगी घर वालों को? एग्जेम्पशन का मतलब वो जो 20 लाख रुपए लिमिट की एग्जेम्पशन है, क्या वो घर वालों को मिल जाएगी या नहीं मिलेगी? क्या जो हमने एग्जेम्पशन के 3 पॉइंट समझे, 15 दिन की सैलरी, ग्रेचुटी रिसीव और, आ, 20 लाख रुपए की लिमिट, क्या ये बेनिफिट घर वालों को मिलेगा? मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। पढ़िएगा point, where, where an employee has passed away and gratuity is received by the member of such deceased employee, exemption shall be allowed in a normal manner and the balance amount shall be taxable in the hands of family member under the other sources. Clear? आइए मेरे साथ चार्ट को पूरा करिएगा। हम एक चार्ट क्रिएट कर रहे थे ग्रेचुटी का, इस चार्ट को पूरा करिएगा।
तो 15 डेज ऑफ सैलरी यहां पर लिया जाएगा पंद्रह बटे छब्बीस। अब मान लीजिए नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और वो नहीं है covered, not covered under gratuity act, तो हमने क्या समझा था? सबसे पहले क्या था? ग्रेचुटी रिसीव्ड। दूसरे नंबर पर क्या था? रुपीज ट्वेंटी लाख। और तीसरे नंबर पर क्या था? Half month salary, half month salary. अच्छा, जब यहां पर हाफ लेंगे तो वन बाय टू करेंगे, जब आप नॉट कवर्ड में हाफ लेते हैं तो वन बाय टू ही करेंगे। तो half month salary, half month salary, और यहां पर जो सैलरी का मतलब होगा, अच्छा multiply by number of year, जितने साल आपने काम किया। और सैलरी का मतलब क्या होगा यहां पर? बेसिक प्लस डीए। डीए कौन सा? इफ वाला, ऑफ लास्ट टेन मंथ। ये भी ध्यान रखना है, पिछले दस महीनों की एवरेज, पिछले दस महीनों की एवरेज। नोट कर लीजिए इसको, कर लिया, कर लिया। आइएगा क्वेश्चन करते हैं और question number twenty five. A joined the service on one six two thousand three, एक छह दो हजार तीन को उसने जॉब ज्वाइन करी। He retire from the service on सत्रह ग्यारह दो हजार इक्कीस, सत्रह ग्यारह दो हजार इक्कीस में वो रिटायर हो गया। And receive twenty one lakh twenty thousand rupees as a gratuity. At the time of retirement his basic salary was one lakh forty thousand per month and the dearness allowance of seventy thousand per month, out of which sixty percent was part of a salary. Sixty percent उसमें पार्ट ऑफ सैलरी है।
ठीक है चंचल? हाँ जी। Compute, compute the amount of gratuity exempt from tax. Gratuity कितनी एग्जेम्प्ट होगी बताइए, और कितना अमाउंट इनकम में इंक्लूड करेंगे ये भी बताइए। आगे कहता है he is covered under the payment of gratuity act, वो कवर्ड है इस बार, पहले भी कवर था, इस बार क्या है। Question number 25, computation of gratuity exemption. दिखाता हूँ मयूर अभी। ये कह रहे हैं आप, ये कह रहे हो, ये लीजिए, कर लीजिए आप नोट। जब आप सभी लोग कहेंगे हमने नोट कर लिया है, अब मैं तभी चेंज करूँगा। मयूर कह रहे हैं पिक ले ली है, आप कंटिन्यू करिए। Very good, that is called smart work. हाँ जी, ग्रेचुटी एग्जेम्पशन ब्रैकेट में आप लिखेंगे covered under the payment of gratuity act. Gratuity receive, दूसरा रुपीस ट्वेंटी लाख, तीसरे नंबर में पंद्रह बटे छब्बीस of salary multiply by number of year of services. बताइएगा ग्रेचुटी कितनी मिली उसे, ग्रेचुटी कितनी मिली?
क्वेश्चन में ग्रेचुटी मिली कितनी? इक्कीस लाख बीस हजार। लिमिट कितनी है? बीस लाख। तीसरे में क्या करोगे? पंद्रह बटे छब्बीस into salary multiply by year. तो पंद्रह बटे छब्बीस इंटू सैलरी के लिए यहाँ पर निकालो सैलरी कितनी आएगी, तो सैलरी में क्या लोगे? Basic plus DA full. Basic कितनी थी जब आप रिटायर हुए थे? जब आप रिटायर हुए थे तब आपकी बेसिक कितनी थी? एक लाख चालीस हजार रुपए प्लस डीए कितना मिलता था आपको? सत्तर हजार रुपए। सत्तर हजार का साठ परसेंट जो अमाउंट आएगा वो हम लेंगे, वो हम लेंगे क्योंकि हमें क्या लेना होता है? इफ वाला। हमें क्या लेना होता है? इफ वाला, है ना? नहीं, पूरा लेना होता है। तो सत्तर हजार का पूरा का पूरा सत्तर हजार यहां पर कंसीडर किया जाएगा। बताइए कितना आ गया? एक चालीस प्लस सत्तर, दो लाख दस हजार। आइए वापस रखिए, पंद्रह बटे छब्बीस इंटू दो लाख दस हजार मल्टीप्लाई बाय कितने साल की सर्विस, कितने साल की सर्विस ये कैलकुलेट करो और बताओ कितने साल की सर्विस होगी। एक छह दो हजार तीन से लेके सत्रह ग्यारह दो हजार इक्कीस तक कितने साल की सर्विस हो गई? Number of year of service कौन बताएगा? अठारह साल, पूरे अठारह, पूरे अठारह, आगे पीछे कुछ नहीं, या आप आगे पीछे एडजस्ट करने के बाद ही बता रहे हो अठारह? पहले तो मुझे बताओ निकालते कैसे हो इसे। एक छह दो हजार तीन से लेकर सत्रह ग्यारह दो हजार इक्कीस तक कैसे निकालोगे, कितने साल हुए, ईयर्स कैसे निकालोगे? देखो मैं तो कैसे निकालता था उसका तरीका बताता हूं। दो हज़ार तीन में उसके छह महीने हैं, एक छह को आया, सॉरी सात महीने हैं, दो हज़ार तीन में उसने सात महीने काम किया।
2021 में उसने 11 महीने काम किया, ठीक है। तो 2003 छोड़ दो, 2021 छोड़ दो, 2004 से लेके 2020 तक कितने साल हो गए? 16 साल हो गए। तो 16 साल पूरा काम किया, 7 महीने यहाँ के ले लो, 11 महीने यहाँ के ले लो, तो ये कितने महीने हो गए आपके? ये हो गए सर 18 महीने कुछ, 18 साल कुछ महीने, 18 साल कुछ महीने, कितने होंगे वो कुछ भी? 18 साल 6 महीने। अब वो 6 महीने से ऊपर है या नीचे है? ऊपर ही जाएगा, ऊपर ही जाएगा। मेरे ख्याल से तो 19 आना चाहिए, बाकी आप लोग कैलकुलेट करिए कितना आएगा। मेरे हिसाब से 19 आना चाहिए। क्या केवल मयूर ने ही कैलकुलेट किया 18, बाकी किसी ने नहीं किया? बताइए कितने साल आएंगे? मयूर ने बोला 19 आएंगे, पहले मयूर ने कहा 18 आएंगे। चंचल कह रहे हैं सर 17 दिन ही कम काम किया है तो उसे फुल मंथ काउंट नहीं करेंगे ना? हाँ नहीं करेंगे, उसे पूरा महीना नहीं मानेंगे आप, या मान भी लो तो उससे कोई फर्क थोड़ी पड़ेगा। अगर आप मान भी लोगे तो उससे क्या फर्क पड़ेगा भाई? अगर वो 6 महीने वाले पॉइंट में आ रहा होगा तो तो फर्क पड़ जाएगा, अगर वो कम में आ रहा होगा तो कोई फर्क नहीं है। एग्जैक्टली बताओ ना आप कितने साल आए हैं आपके। मैंने कैलकुलेट किया है एक्सेल में तो मेरे आए हैं 18 साल, 18 आएंगे, मेरे भी 18 ही आए हैं। ये देखिए मैंने जो निकाला है वो 18 ही निकाला है। तो आ जाइए वापस, रख दीजिए यहाँ पर 18। बताइए कितना आ जाएगा ये? 2,10,000 मल्टीप्लाई बाय 15 डिवाइडेड बाय 26 इंटू में 18, तो ये आ जाएगा इक्कीस लाख अस्सी हजार seven six nine point two three.
छह पूरे कहाँ हुआ मयूर, पूरे छह महीने थोड़ी हुआ। अगर पूरे छह महीने होगा तभी तो उन्नीस पे जाओगे। तेरह दिन कम है, तेरह दिन कम है। ये देखिए ना, अगर वो सत्रह ग्यारह को ना जाकर तीस ग्यारह को जाता तो मैं कहता पूरे छह महीने हो गए। बिल्कुल ठीक है चंचल, पांच महीने सत्रह दिन हुए हैं तो पांच महीने सत्रह दिन को आप छह महीने थोड़ी मानोगे, पूरे छह महीने होने पर आप आगे बढ़ाओगे उसे। बताइएगा, whichever is lower, whichever is lower, twenty lakh, तो ट्वेंटी लाख क्या हो जाएगा आपका, ट्वेंटी लाख क्या हो जाएगा आपका, एग्जेम्प्ट। ट्वेंटी लाख आपका क्या हो जाएगा, एग्जेम्प्ट। और टैक्सेबल कितना हो जाएगा, टैक्सेबल कितना हो जाएगा, रिसीव्ड माइनस एग्जेम्प्ट। रिसीव था इक्कीस लाख बीस हजार, एग्जेम्प्ट था बीस लाख, तो टैक्सेबल हो गया एक लाख बीस हजार। Question number twenty six, question number twenty six, P who was employed with Q Limited, Q Limited के पास काम कर रहा था, रिटायर हुआ इक्कीस दस दो हजार इक्कीस को, receive three lakh sixty thousand as gratuity. He served the company for 26 year and 8 months. At the time of retirement, his salary was 15,000 per month. However, लेकिन the average salary for the last 10 preceding months of retirement is rupees 14,400 per month. जब वो रिटायर हुआ तब उसकी सैलरी थी पंद्रह हजार रुपए, लेकिन जब वो रिटायर हुआ उस समय पर पिछले दस महीनों की जो एवरेज सैलरी थी वो थी चौदह हजार चार सौ रुपए। ही, he is not covered under the payment of gratuity act. वो पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं है। मुझे एक बात बताइएगा, अगर वो पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर होता, अगर वो पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर होता तो पंद्रह हजार रेलेवेंट होता या चौदह हजार चार सौ रेलेवेंट होता? For the giving of answer of this question, what, what amount was relevant if he is covered under the payment of gratuity act? तो सर पंद्रह हजार रेलेवेंट होता। लेकिन अगर वो पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट में कवर नहीं है तो क्या रेलेवेंट है?
चौदह हजार चार सौ। मतलब आप समझ गए इंस्टीट्यूट आपको कहाँ घुमाने वाला है। आपको डेटा दोनों दे देगा क्वेश्चन में, आपको दोनों डेटा दे देगा क्वेश्चन में, और वहाँ आप कंफ्यूज हो जाएँगे, क्योंकि जब डेटा एक रहेगा तो आपका दिमाग ये बोलेगा हाँ यही डेटा है, यही यूज करना है। लेकिन जब डेटा आपके सामने दो होंगे तो आपका दिमाग दो बातें बोलेगा। सीधे हाथ का दिमाग आपका कहेगा पंद्रह हजार ले लो, उल्टे हाथ का दिमाग आपका बोलेगा कि चौदह हजार चार सौ ले लो। और वहीं पर ज्यादातर स्टूडेंट्स कंफ्यूजन में इधर उधर से पूछ पाछ के अगर ऐसा है पॉसिबल है तो गलती कर जाते हैं, और यही इंस्टीट्यूट आपसे गलती करवाना चाहता है। बट आप कंसेप्चुअली स्ट्रांग रहिए, इस तरह की गलती को ना करिए। आइए मेरे साथ करते हैं क्वेश्चन। आगे क्या लिखा है, compute the amount of gratuity exempt from tax. Question number we are doing 26। Computation of gratuity exemption. Limit क्या कैसे लिखी हुई है लॉ में? सबसे पहले लिखा है ग्रेचुटी रिसीव्ड, दूसरे नंबर पर है रुपीस ट्वेंटी लाख, और तीसरे नंबर पर इस बार है one by two of salary multiply by multiply by, अच्छा सैलरी नहीं है, average salary, average salary multiply by number of year of service. बताइए ग्रेचुटी कितनी मिली है उसे? ग्रेचुटी कितनी मिली है? तीन लाख साठ हजार। दूसरी लिमिट क्या है? तीसरे नंबर पर आपको करना है one by two of average salary जो कि है चौदह हजार चार सौ multiply by number of year. तो नंबर ऑफ ईयर कितने लोगे बताना जरा। नंबर ऑफ ईयर छब्बीस साल आठ महीने, छब्बीस साल आठ महीने हैं, आठ महीने को बढ़ाकर क्या कर देंगे? उनतीस साल कर देंगे, सॉरी सत्ताईस साल कर देंगे, है ना, सत्ताईस कर देंगे। नहीं, नहीं करेंगे सत्ताईस। चलिए भाई, आपने कहा नहीं करेंगे तो नहीं करेंगे। चौदह हजार चार सौ multiply by twenty six divided by two, that comes to be one eight seven two double zero. बताइए whichever is least, whichever is lower, एक सतासी दो सौ। ये क्या है? एग्जेम्पशन।
क्लियर है हम? क्लियर है? Question number 27, mister Ravi retire on 15/6/2021 after completion of 26 year 8 months of service and receive gratuity of 15 lakh. At the time of retirement उसकी सैलरी पचास हजार रुपए पर मंथ बेसिक थी, डीए मिलता था दस हजार रुपए पर मंथ, लेकिन 60% जिसमें से रिटायरमेंट बेनिफिट का था। कमीशन मिलता था 1% ऑफ टर्नओवर, और टर्नओवर पिछले 12 महीने में एक करोड़ बीस लाख रुपए की है। बोनस मिलता था पच्चीस हजार रुपए per annum. Compute the taxable gratuity assuming he is a private sector employee and covered under the payment of gratuity. दूसरा point, he is a private sector employee and not covered under the payment of gratuity. And third is the government employee. बताइए करना है या होमवर्क दे दूं? करना है या होमवर्क दे दूं? बाकी, बाकी लोग क्या कहते हैं? होमवर्क? चलिए होमवर्क तो ले लीजिए, बस मुझे ये बताइए ये जो डीए दस हजार दिया है ये पूरा का पूरा दस हजार किस केस में लोगे, ए या बी? ये पूरा का पूरा दस हजार कंसीडर करोगे ए में या बी में? ए के लिए या बी के लिए? ए के लिए। और बी का जब होगा तो क्या करोगे? बी वाला पार्ट जब सॉल्व करोगे तो क्या करोगे? तो आप केवल 60% लेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक और बात, कमीशन का और बोनस का क्या करोगे? कमीशन भी दिया है क्वेश्चन में, बोनस भी दिया है, क्या करोगे इसका? कमीशन और बोनस भी दिया है क्वेश्चन में, व्हाट यू विल डू? क्या आप इसका कुछ करोगे या इग्नोर कर दोगे? बहुत बहुत शानदार, कुछ नहीं करेंगे। क्यों दिया है फिर ये क्वेश्चन में? बहुत बढ़िया आंसर आपका, कुछ नहीं करेंगे तो दिया क्यों है क्वेश्चन में फिर, जब आप कुछ करोगे ही नहीं तो? Why these two informations are given in the question जब आप करेंगे कुछ नहीं तो? सोचिए।
यस, दोनों ही आंसर ठीक है। प्रीथल आपका भी आंसर ठीक है। सर अगर हमसे वो क्वेश्चन में पूछेगा आपकी टोटल इनकम बताइए तो हम इस एलिमेंट को देखेंगे। और चंचल ने बोला है कंफ्यूज करने के लिए, ये भी बिल्कुल सही आंसर है। तो यहाँ पर आप एक होमवर्क में लिखिएगा also compute, also compute total income. Gratuity वगैरह तो निकाल लेना, वो तो बात ठीक है, टोटल इनकम भी निकाल देना, तो उसमें ये दो एलिमेंट आपके काम आएँगे, ठीक है। बाकी चंचल आपका आंसर ठीक है, कंफ्यूज करने के लिए दिया है, एग्जामिनर आपको देगा, एग्जामिनर जानबूझकर ऐसी चीजें देने की कोशिश करेगा जिससे कि आप कंफ्यूज हो जाएँ, क्योंकि कुछ बच्चे पेपर ऐसे देने जाते हैं उन्हें लगता है कि जो पेपर में लिखा है वो सब काम का है, जो पेपर में लिखा है वो सब काम का है। income tax में मैं कह सकता हूं बहुत कम, बहुत कम ऐसा होता है, बट GST में तो बार-बार ऐसा होता है कि ऐसी आपको फालतू की जानकारियां पकड़ा दी जाएँगी पेपर में, जिसे पढ़ते ही आपको लगेगा कि बस ये भी काम आएगी, ये भी काम आएगी, ये भी काम आएगी, लेकिन एक्चुअल में उसका करना कुछ नहीं होगा। Clear? That is all about gratuity, that is all about gratuity. आइएगा अब हम पढ़ रहे हैं एक नया सेक्शन, नया provision, that is the pension. Pension, pension क्या होती है मैंने अभी बताई थी आपको। पेंशन मींस जब आप रिटायर हो जाते हैं तो रिटायर होने के समय पर आप अपने खर्चे कैसे चलाएँगे इसके लिए सरकार आपको, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉई हैं, देखिए प्राइवेट एम्प्लॉई के केस में पेंशन जनरली मिलती नहीं है, प्राइवेट सेक्टर में जनरली मैं कह सकता हूं पेंशन मिलती नहीं है, बट गवर्नमेंट सेक्टर में पेंशन का रिवाज है, अब शायद बंद हो गया है बट पहले तो था। तो अगर आपको पेंशन मिलती है, मतलब रिटायरमेंट के बाद आपको सैलरी मिलती है, एक मंथली इनकम मिलती है, तो वो आपकी पेंशन कहलाएगी। और ये जो पेंशन है ये भी आपकी income tax के दायरे में आती है। कैसे आती है, कितनी आती है, बड़ा इंटरेस्टिंग प्रोविजन है। लेकिन पेंशन को समझाने से पहले मुझे आपको एक जनरल टर्म समझानी है। जनरल टर्म देखिए क्या होता है, pension is a recurring, pension is a recurring term. Recurring का मतलब क्या होगा? मंथली।
मंथली। जब कोई एम्प्लॉय रिटायर होता है तो उसे हर महीने कुछ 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 पैसा दिया जाता है। वो जो कुछ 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 पैसा हर महीने मिलता है वो आपका रेकरिंग अमाउंट बनता है। रेकरिंग का मतलब हर महीने आपको पैसा दिया जाएगा, हर महीने आपको पैसा दिया जाएगा। अब एम्प्लॉय क्या करता है, ये जो मंथली पेंशन होती है ना, इसको बेच देता है, इसको बेच देता है। कैसे बेच देता है? ये अपने एम्प्लॉयर के पास जाता है, एम्प्लॉयर से कहता है, एम्प्लॉयर जी, एम्प्लॉयर जी, जो आप मुझे एक लाख रुपए महीना दोगे, एक लाख रुपए महीना दोगे, आप मुझे एक लाख रुपए महीना ना देकर केवल पचास हजार रुपए महीना देना, बाकी जो पचास हजार रुपए महीना है वो मैं आपके लिए छोड़ देता हूं, मैं सेक्रीफाइस कर देता हूं। मुझे एक लाख रुपए महीना ना देकर आप मुझे केवल पचास हजार रुपए महीना देना, बाकी पचास हजार रुपए महीना जो मेरा पेंशन का था वो मैं आपको बेच रहा हूं, बेच रहा हूं, लेकिन मैं फ्री में नहीं बेच रहा हूं, मैं आपसे बदले में एक मुश्त पैसे ले लूंगा। मैं क्या बोल रहा हूं फिर से सुनिए, मेरी जो हर महीने की एक लाख रुपए पेंशन आपने डिसाइड करी है, इसमें से मुझे पूरे एक लाख रुपए नहीं दो, मुझे केवल पचास हजार रुपए दे दो। बाकी जो पचास हजार रुपए की मेरी पेंशन है, जो कि जिंदगी भर जब तक मेरी उम्र रहती तब तक मुझे मिलती, मैं वो छोड़ रहा हूं, सेक्रीफाइस कर रहा हूं, मुझे नहीं चाहिए। लेकिन जब मैं ये सेक्रीफाइस करूंगा तो उसके बदले में मैं आपसे एक मुश्त पैसा ले लूंगा। अब ये एक मुश्त पैसा क्या होगा? सपोज करिए मेरी एक लाख रुपए की पेंशन थी, उसमें से मैंने बोला सरकार को कि 50% पेंशन तो मुझे रेकरिंग दे दो, रेकरिंग में दे दो, मतलब मंथली देते रहना, और जो बाकी 50% पेंशन है, बाकी 50% पेंशन ये मैं आपको बेच दूंगा। और जब मैं आपको ये पेंशन बेच दूंगा, इसका मतलब अब मैं आपसे पेंशन नहीं मांगूंगा, तो एक काम करना, इसके बदले, इसके बदले मुझे एक करोड़ रुपए दे देना, इसके बदले मुझे एक करोड़ रुपए दे देना, या पचास लाख रुपए दे देना, या बीस लाख रुपए दे देना, या अस्सी लाख रुपए दे देना। मतलब जैसा भी सिनेरियो है, जैसी भी कंडीशन क्वेश्चन में दी हुई है या उस पॉइंट पर दी हुई है, तो आप अपनी पेंशन बेच रहे हैं। आप सरकार को ये कह रहे हैं, सरकार मुझे मंथली पेंशन मत देना, मैं अपनी पेंशन बेच रहा हूं, मुझे नहीं चाहिए मंथली पेंशन, मुझे एक मुश्त पैसा दे दो, मुझे एक मुश्त पैसा दे दो। मैं आपको इंटरेस्टिंगली एक बात बताऊं, कौन लोग अपनी पेंशन बेचते हैं और कौन लोग मंथली लेने में भरोसा रखते हैं।
आप कॉमन सेंस लगाइए, कॉमन सेंस लगाइए और मुझे बताइए कौन-कौन ऐसे लोग होंगे जो अपनी पेंशन को बेचने में भरोसा करते होंगे और कौन-कौन ऐसे लोग होंगे जो पेंशन को मंथली लेने में यकीन रखते होंगे। अच्छा, इस बेचने को क्या कहते हैं, प्रोसेस को क्या कहते हैं? इस बेचने के प्रोसेस को कहते हैं कम्यूटेशन। कम्यूटेशन, मैंने अपनी पेंशन कम्यूट करवा ली, मैंने अपनी पेंशन कम्यूट करवा ली, कंप्यूट नहीं है, कम्यूट है। तो अगर मैं अपनी पेंशन बेच रहा हूँ, सरेंडर कर रहा हूँ और बदले में एक मुश्त पैसे ले रहा हूँ, लमसम अमाउंट ले रहा हूँ, तो मैंने अपनी पेंशन को क्या करवा लिया है? कम्यूट करवा लिया है। सवाल मैंने आपसे पूछा था, अभी तक आपका आंसर नहीं आया। सवाल रिपीट कर रहा हूँ, ऐसे कौन-कौन से लोग होते होंगे जो अपनी पेंशन को कम्यूट करने में भरोसा करते होंगे और ऐसे कौन से लोग हैं जो अपनी पेंशन को मंथली लेने में भरोसा करते होंगे? थोड़ा सा लॉजिक लगाइए, चीजें बनाने की कोशिश करिए, आपको चीजें खुद समझ आएँगी, इंटरेस्ट डेवलप होगा। सर जो लोग जॉब छोड़ने के बाद बिजनेस करना चाहते होंगे वो एक साथ पैसा लेने, लेना चाहते होंगे, वेरी गुड, बिल्कुल ठीक है भाई। जिनको चाहिए कि मुझे तो एक मुश्त पैसा दे दो क्योंकि मुझे घर में शादी करनी है, बिजनेस खड़ा करना है, घर बनाना है, बच्चे को पढ़ाना है, कोई भी रीजन हो सकता है, मुझे एक पैसे की जरूरत है, तो वो लोग अपनी पेंशन को बेचना पसंद करते होंगे, ठीक है। और बाकी लोग, बाकी लोगों का क्या ओपिनियन है भाई? बाकी लोग बता दीजिए क्या चाहते हो, आपके मन में क्या चल रहा है। चलिए कोई नहीं बता रहा, मैं बताता हूँ अब आपको। एक पर्सन जो दूरगामी पर्सन है, जो फ्यूचर देखता है, फ्यूचर, जिसे पता है मेरी उम्र सौ सवा सौ साल की है, वो हमेशा, वो हमेशा मंथली पेंशन में जाना प्रेफर करता होगा। उसे एक मुश्त पैसा नहीं चाहिए क्योंकि उसे पता है ये जो एक बार पैसा ले लूँगा ये खा पी के खत्म हो जाएगा, लेकिन मंथली पैसा जो आएगा मेरे हर महीने के खर्चे चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, चलते रहेंगे, और वो बेनिफिट में भी रहेगा क्योंकि वो उम्र लिखवा के लाया है सौ साल, सवा सौ साल की, तो ऐसे में उसे पता है साठ साल पे मैं रिटायर हो जाऊँगा या मैं जब भी रिटायर होऊँगा उसके बाद अच्छा खासा मेरा जीवन रहेगा, मैं उसमें हर महीने पैसे लेता रहूँगा।
लेकिन जो शॉर्ट टर्म वाले लोग हैं जिन्हें पता है कि उम्र साठ पैंसठ साल से ज्यादा है नहीं, उम्र साठ पैंसठ साल से ज्यादा है नहीं, तो वो लोग साठ साल पर इकट्ठा पैसा लेने की कोशिश करते होंगे कि सरकार से बस एक बार इकट्ठा पैसा ले लो और घर में बैठ जाओ। तो इस तरह के कुछ मेंटेलिटी वाले लोग हैं जो फोरकास्टिंग करते हैं, वो इस तरह के काम करते होंगे, जहां तक मेरा मानना है। अच्छा, मुझे एक बात बताइए, आप अपनी पेंशन जब बेचने गए हैं सरकार के पास, आपने बोला सरकार मुझे मंथली पेंशन नहीं चाहिए, तो क्या आप ये पूरी की पूरी पेंशन बेचेंगे या आप पार्ट को भी कम्यूट करवा सकते हैं? क्या आपको पूरी की पूरी पेंशन बेचना जरूरी है या आप चाह चाहें तो उसका कुछ हिस्सा बेच सकते हैं? बताइए। प्रीथल कह रहे हैं सकते हैं, क्या पूरा या पार्ट? पार्ट। तो लिखिएगा, pension can be commuted fully और पार्शियली। आप पेंशन को पूरा का पूरा भी कम्यूट करवा सकते हैं और पार्शियल भी कंप्यूट कम्यूट करवा सकते हैं। क्लियर? आइएगा मेरे साथ। बेचा मतलब क्या बेचा और किसको बेचा? अरे पेंशन बेच दी भाई सरकार को। सरकार ने तुम्हें बोला था हम तुम्हें दस हजार रुपए पेंशन देंगे, सरकार ही देती है ना पेंशन, तो प्राइवेट एम्प्लॉय थोड़ी देता है पेंशन। तो सरकार ने बोला हम तुम्हें दस हजार रुपए पेंशन देंगे, एम्प्लॉय ने बोला अरे नहीं सर मुझे छह हजार रुपए दे देना पेंशन, बाकी चार हजार रुपए की पेंशन मैं आपको बेच देता हूं। इसका मतलब मैं अपनी पेंशन को कम्यूट करवा देता हूं, कम्यूट करवा देता हूं। मुझे पेंशन नहीं चाहिए छह हजार, चार हजार रुपए की मुझे पेंशन नहीं चाहिए, लेकिन इस चार हजार के बदले मुझे लमसम मनी पे कर दो, लमसम मनी पे कर दो, मुझे एक साथ बीस लाख रुपए दे दो, मुझे आपके हर महीने के चार हजार रुपए नहीं चाहिए, मुझे एक ही बार में पांच लाख रुपए पे कर दो, मैं आपके हर महीने के चार हजार रुपए छोड़ने को राजी हूं। तो इसे कहते हैं पेंशन बेचना, कम्यूट करवा देना। किसको बेच दी? सरकार को। सरकार से क्या सौदा किया? सरकार चार हजार रुपए महीना नहीं चाहिए, छोड़ो, रखो अपने पास, बस बदले में मुझे पांच लाख रुपए आज दे दो। ये होता है पेंशन को बेच देना। क्लियर है मयूर?
आइएगा पढ़िए मेरे साथ एक बार, पेंशन का सेक्शन क्या कहता है। मीनिंग ऑफ पेंशन, क्या मतलब है पेंशन का? So in its general sense pension means the payment made by the employer after the death or retirement of the employee as reward for the past services. Pension का मतलब होता है जब आपने एम्प्लॉयर के लिए काम किया था पिछले सालों में, पास्ट में, तो उसके बदले आपका एम्प्लॉयर आपको रिवॉर्ड देता है कि भाई अब ये एम्प्लॉय रिटायर हो गया, घर कैसे चलाएगा, आजकल के तो बच्चे भी नहीं पूछते हैं माँ बाप को, तो ऐसे में इसका घर कैसे चलेगा, तो ऐसे में हम उसको दे रहे हैं पेंशन कि वो अपना रोजी रोटी चला पाए। हाउएवर, लेकिन in a certain cases the employee may forgo, employee may forgo a portion of his pension and request the employer, अपने एम्प्लॉयर को रिक्वेस्ट कर सकता है किस बात की, to pay a lump sum amount in advance by surrendering such portion of the pension. This is known as commutation of pension. इसको आप कहते हैं पेंशन का कम्यूटेशन करवाना। आपको पेंशन मिल रही है, आपने कहा मुझे नहीं चाहिए रेकरिंग पेंशन, मुझे नहीं चाहिए मंथली पेंशन, आप मेरी मंथली पेंशन रख लो, लेकिन मुझे बस आज बदले में एक बड़ा अमाउंट पे कर दो। तो जब आप ऐसा करते हैं तो वो कहलाता है कम्यूटेशन ऑफ पेंशन, और जब आप ऐसा नहीं करते हैं तो वो रेकरिंग पेंशन कहलाती है। क्लियर? तो पेंशन कितने तरह की हो गई, अब जरा मुझे फाइनली कंक्लूड कर दीजिएगा। पेंशन कितने तरह की हुई? दो तरह की, एक रेकरिंग पेंशन और एक कम्यूटेड पेंशन। रेकरिंग में आपको हर महीने पैसा मिलेगा, रेकरिंग में आपको हर महीने पैसा मिलेगा, और कम्यूटेड में आपको एक बार पैसा मिलेगा, कम्यूटेड में आपको एक बार पैसा मिलेगा। क्लियर? अच्छा, ये जो कम्यूटेड होती है ना, ये भी ईयर के हिसाब से होती हैं। आप अपनी कम्यूटेड कितने साल के लिए करवा रहे हैं? दस साल के लिए। तो दस साल तक आपको मंथली पेंशन नहीं मिलेगी, एक मुश्त पैसा मिल जाएगा। अगर आप लंबी उम्र लिखवा के आए हैं और दस साल आप जी गए, तो दस साल बाद सरकार के पास फिर जाइए और फिर पूछिए, सरकार मेरी उम्र बढ़ गई है, बताओ अब मुझे मंथली पेंशन दोगे या कम्यूटेड ले लूं?
फिर आप 10 साल के लिए अपनी पेंशन बेच दोगे, 10 साल के लिए बेच दोगे तो 10 साल तक आपको पेंशन नहीं मिलेगी, इकट्ठा पैसा मिल गया। अगर आपकी उम्र और लंबी है तो फिर आप 10 साल बाद सरकार के पास जाके खड़े हो जाएंगे, सरकार मैं फिर आ गया हूं, अब बताओ लमसम दोगे या मंथली दोगे। तो ये जो कम्यूटेशन होती है ये भी ईयर के हिसाब से होती है। कोई 15 साल के लिए कम्यूट करवा लेता है, कोई 10 साल के लिए कम्यूट करवाता है, कोई 20 साल के लिए कम्यूट करवाता है, कोई पूरी जिंदगी के लिए कम्यूट करवाता है। तो जो जितना लंबा कम्यूट करवाएगा उसे उतना ज्यादा पैसा मिलता है। अब मैं कहूं 10 साल के लिए पेंशन कम्यूट कर दो, अगर मुझे 10 लाख मिलेंगे और मेरा पड़ोसी कहे 20 साल के लिए कम्यूट कर दो, तो ऑब्वियसली उसको ज्यादा पैसे मिलेंगे, क्योंकि सरकार क्या देख रही है, इसकी 20 साल की पेंशन बच जाएगी, इसको ज्यादा पैसे दे देते हैं। मेरी 10 साल की पेंशन बचेगी, मुझे कम पैसा देंगे। खैर ये मेरा सब्जेक्ट का मैं मुद्दा नहीं है कि किसको कितना मिलता है, हमारा पॉइंट ये है कम्यूटेशन क्या होता है। आइएगा, what is uncommuted pension? What is uncommuted pension? मतलब मंथली पेंशन, मतलब recurring pension. So uncommuted pension, uncommuted pension is taxable. अच्छा ये तो मैं टैक्सेबिलिटी पे आ गया, छोड़ दीजिए, अभी टैक्सेबिलिटी नहीं करनी है, चलो पढ़ लीजिए, टैक्सेबिलिटी पे आ ही गए हैं तो। So uncommuted pension is taxable for all kind of employee. अगर आपको मंथली पेंशन मिलती है, रेकरिंग पेंशन मिलती है, तो ये सभी के लिए टैक्सेबल है, चाहे आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, चाहे आप नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आप कैसे भी एम्प्लॉय हैं, अगर आप मंथली पेंशन लेंगे तो ये आपको income tax में टैक्सेबल हो जाएगी। कौन से हेड में टैक्सेबल होगी? कौन से हेड में टैक्सेबल होगी? मंथली पेंशन आपको कौन से हेड में टैक्सेबल होगी? हेड बता दो एक बार। Salary. It will be taxable under the income under head salary. आगे देखिएगा, if such pension is received by the family member of the employee after his death, such pension is known as family pension and taxable in the hands of family member under the head other sources. अगर यही पेंशन, अगर यही पेंशन एम्प्लॉय की डेथ के बाद उसके फैमिली वालों को दे दी जाए तो ये पेंशन फैमिली पेंशन कहलाएगी और family member income under head salary में टैक्स नहीं देंगे, वो जो टैक्स पे करेंगे वो income under head other sources में पे करेंगे। और मजे की बात, अगर आपको फैमिली पेंशन मिल रही है, अगर आपको फैमिली पेंशन मिल रही है तो जो फैमिली पेंशन होगी उसके लिए एनुअल डिडक्शन भी दे दी जाएगी under section 57 in respect of family pension equal to one third of such family pension और रुपीस पंद्रह हजार विच एवर इज लोअर। तो अगर आपकी पेंशन, असेसी की पेंशन अगर असेसी के घर वालों को दी जाएगी तो घर वालों को one third of the pension और पंद्रह हजार रुपए विच एवर इज लोअर इतने की डिडक्शन दे दी जाएगी। क्लियर है? बताइए, क्लियर है हम यहां तक? पेंशन, अगर आपकी पेंशन अनकम्यूटेड है, मींस रेकरिंग है, तो टैक्सेबल फॉर ऑल, सभी के लिए टैक्सेबल है। Also family pension taxable in income from other sources and deduction of below shall be available. कितनी डिडक्शन मिल जाएगी? वन थर्ड ऑफ पेंशन और rupees fifteen thousand, rupees fifteen thousand whichever is lower, ये आपको डिडक्शन दे दी जाएगी। अगर आपकी पेंशन, अगर आपकी पेंशन कम्यूटेड है, मतलब आपने अपनी पेंशन बेच दी है, अगर आपकी पेंशन कम्यूटेड है, आपने पेंशन बेच दी है, तो क्या होगा?
देखिएगा, in case of a commuted pension, so case one, in case of a government employee, अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है और वो अपनी पेंशन बेच के आता है अपनी एम्प्लॉयर को, सरकार को, तो उसकी वो कम्यूटेड पेंशन एग्जेम्प्ट कर दी जाएगी। अगर एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय पेंशन लेता है और वो पेंशन बेच देता है सरकार को ये कह के कि मुझे इकट्ठे पैसे दे दो, लमसम मनी दे दो और मैं अपनी पेंशन छोड़ देता हूं आपके ऊपर, तो जितना पार्ट वो कम्यूट करवाएगा वो एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। So commuted pension received by the employee of CG, SG and local authority or statutory corporation is fully exempt from tax. Fully exempt from tax. आइए चार्ट में लिखिए, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो फुल्ली एग्जेम्प्ट है, और अगर आप और अगर आप अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो पढ़िएगा, in case of non government employee, अगर आपको ग्रेचुटी मिलती है, अगर आपको ग्रेचुटी मिलती है तो one third of the pension exempt कर देंगे और बाकी टैक्सेबल कर देंगे। जितनी आपको कम्यूटेशन मिली माइनस जितना एग्जेम्पशन दे दी, बचा हुआ टैक्सेबल कर देंगे। अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिलती है, अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिलती है तो पचास परसेंट की आपको एग्जेम्पशन दे देंगे। फिर से, अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आपका कम्यूटेशन, आपका पेंशन को बेच देना पूरा एग्जेम्प्ट है। लेकिन अगर आप प्राइवेट एम्प्लॉय हैं, अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं और आपको पेंशन मिलती है तो देखा जाएगा कि आपको क्या ग्रेचुटी भी मिली। अगर ग्रेचुटी मिली तो वन थर्ड एग्जेम्प्ट करेंगे, अगर ग्रेचुटी नहीं मिली तो वन बाय टू एग्जेम्प्ट करेंगे। क्लियर? तो यहां पर आइए चार्ट पर, अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में दो बातें हो सकती हैं, अदर देन गवर्नमेंट एम्प्लॉय में फर्दर दो बातें हो सकती हैं।
पहली बात, ग्रेचुटी रिसीव्ड या ग्रेचुटी नॉट रिसीव्ड। अगर आपको ग्रेचुटी मिली तो वन थर्ड ऑफ कम्यूटेशन एग्जेम्प्ट कर देंगे। अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिली, अगर आपको ग्रेचुटी नहीं मिली तो क्या करेंगे? One by two of commutation, one by two of commutation shall be exempt. बना लीजिए इस चार्ट को एक बार, और जब बन जाए तो एक बार यस बोल दीजिएगा। मयूर आपका हो गया, आइएगा। Question number 28, mister Sagar who retires on 1/10/2021 is receiving rupees 5000 per month as pension. पांच हजार रुपए पर मंथ उन्हें पेंशन मिल रही है। बताइए ये अनकम्यूटेड है या कम्यूटेड है? ये अनकम्यूटेड है या कम्यूटेड है?
अनकम्यूटेड है। आगे बढ़िए। ऑन 1/2/2022, 1 फरवरी 2022, ही कम्यूटेड, उसने अपनी पेंशन कम्यूट करवा ली। कितनी पेंशन? 60% ऑफ हिज पेंशन, 60% ऑफ हिज पेंशन कम्यूट करवा ली। एंड रिसीव्ड 3 लाख रुपए, और उसने रिसीव करे 3 लाख रुपए as commuted pension. You are required to compute his taxable pension assuming he is a government employee, he is a private sector employee and receive gratuity at the time of retirement. He is a private sector employee and did not receive any gratuity at the time of retirement. आइएगा क्वेश्चन नंबर 28, बताइए वो रिटायर कब हुआ? वो रिटायर कब हुआ? 1/10/2021 को, 1/10/2021 को। तो उसे पेंशन अक्टूबर में मिली होगी, कितनी? 5000। मुझे बताइए, ध्यान से बताइए, क्या ये 5000 रुपए जो अक्टूबर में पेंशन मिली, सिनेरियो लेते हैं 1 2 3, 1 2 3, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, वो प्राइवेट एम्प्लॉय है और ग्रेचुटी रिसीव कर रहा है, वो प्राइवेट एम्प्लॉय है और ग्रेचुटी रिसीव नहीं कर रहा है। बताइए क्या ये जो 5000 रुपए पेंशन है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय इस पर टैक्स देगा या नहीं देगा? क्या ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए टैक्सेबल होगी या नहीं होगी? मयूर चार्ट देखिए, चार्ट देखिए, चार्ट क्या कहता है? Recurring pension, recurring pension, recurring pension taxable for all, taxable for all. अब बताइए ये 5000 रुपए अक्टूबर में जो मिला है, अक्टूबर में जो मिला है, क्या ये सभी टैक्स देंगे या नहीं देंगे? देंगे, देंगे। टैक्सेबल, टैक्सेबल, अच्छा टैक्सेबल में कितना, पूरा या कुछ? पूरा या कुछ?
पांच हजार, पांच हजार, पांच हजार। नवंबर में जो पांच हजार की पेंशन मिली, इसकी भी इनकम है, इसकी भी इनकम है और इसकी भी इनकम है। दिसंबर में, अच्छा कम्यूटेशन कब हुई है? फरवरी में हुई है, याद रखना। दिसंबर में पांच हजार की पेंशन मिली, इसकी भी इनकम है, इसकी भी इनकम है और इसकी भी इनकम है। जनवरी में पांच हजार की पेंशन मिली, इसकी भी इनकम है, इसकी भी इनकम है और इसकी भी। मुझे बताइए फरवरी में उसे कितनी पेंशन मिली? फरवरी में उसे कितनी पेंशन मिली? क्वेश्चन पढ़िए। एक फरवरी को उसने अपनी साठ परसेंट पेंशन कम्यूट करवा ली, साठ परसेंट पेंशन बेच दी और बाकी फोर्टी परसेंट पेंशन मंथली लेने लगा। क्या यही मतलब है इस लाइन का? यस। तो फरवरी में उसे, फरवरी में उसे क्या मिला? दो चीजें मिली। फरवरी में उसे पांच हजार की पेंशन का फोर्टी परसेंट मिला, पांच हजार की पेंशन का फोर्टी परसेंट मिला, पांच हजार की पेंशन का फोर्टी परसेंट मिला रेकरिंग पेंशन बतौर। तो कितना मिला पांच हजार का फोर्टी परसेंट? दो हजार रुपए, दो हजार रुपए और दो हजार रुपए। क्या ये तीनों ही केसेस में टैक्सेबल होंगे? क्या ये तीनों ही केसेस में टैक्सेबल होंगे? यस और नो? हाँ या ना बोल दो। कोई डाउट है क्या स्टूडेंट्स? बताइए। डाउट नहीं है पे नो किया है या क्लियर नहीं है पे नो किया है? मैं समझ नहीं पाया चंचल आपका नो किस लिए है। चलिए एनीवेज, फरवरी में उसने अपनी पेंशन को कम्यूट करवा लिया। कितनी पेंशन कम्यूट करवा ली? कितनी पेंशन कम्यूट करवा ली? सिक्सटी परसेंट। अब एक बात बताइए, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, वो गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, गवर्नमेंट एम्प्लॉई अगर अपनी पेंशन कम्यूट करवाएगा तो क्या उसे कोई टैक्स देना है? चार्ट देखिए, चार्ट देखिए क्या कहता है। गवर्नमेंट एम्प्लॉई अगर अपनी पेंशन कम्यूट करवाएगा then it will be fully exempt, fully exempt. इसका मतलब गवर्नमेंट एम्प्लॉई के केस में जो उसने अपनी पेंशन कम्यूट करवाई है उस पर कोई income tax नहीं जाएगा।
लेकिन अगर वो प्राइवेट एम्प्लॉय है, अगर वो प्राइवेट एम्प्लॉय है, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, तो दो बातें हो सकती हैं। अगर तो उसे ग्रेचुटी मिली तो वन थर्ड एग्जेम्प्ट होगा, और अगर उसे ग्रेचुटी नहीं मिली तो जो वन, वन बाय टू मतलब फिफ्टी परसेंट एग्जेम्प्ट होगा। तो यहाँ पर बताइए, अगर वो ग्रेचुटी रिसीव कर रहा है, अगर वो ग्रेचुटी रिसीव कर रहा है तो वन थर्ड कम्यूटेशन से मिला कितना? तीन लाख। कम्यूटेशन से मिला कितना? तीन लाख। तीन लाख का, तीन लाख का वन थर्ड कितना आ जाएगा? एक लाख। ये एक लाख क्या है? एग्जेम्पशन या टैक्सेबल? ये एक लाख एग्जेम्पशन है या टैक्सेबल है? बताइए फटाफट से। ये एक लाख एग्जेम्पशन है या टैक्सेबिलिटी है? बोलिए। एग्जेम्पशन है तो टैक्सेबिलिटी कितनी होगी? मुझे मिला है तीन लाख, मेरी एग्जेम्पशन है एक लाख, तो टैक्सेबिलिटी कितनी? दो लाख। अगर मुझे ग्रेचुटी नहीं मिली है, अगर मुझे ग्रेचुटी नहीं मिली है तो एग्जेम्पशन कितनी देते हो? एग्जेम्पशन कितनी देते हो? फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंट। तो मिला कितना है? तीन लाख। तीन लाख का फिफ्टी परसेंट एक लाख पचास हजार। ये क्या है? एग्जेम्पशन। तो टैक्सेबल कितना हो जाएगा? टैक्सेबल कितना हो जाएगा? डेढ़ लाख। प्रीथल, आपके यहाँ कुछ इशू हो सकता है इंटरनेट का। बाकी लोगों को भी स्क्रीन विजिबिलिटी में कोई इशू आ रहा है क्या? नहीं, बाकी कहीं कोई इशू नहीं है। प्रीथल, एक बार चेक करिए अपना इंटरनेट कनेक्शन। अच्छा मुझे बताइए, मार्च में कितनी पेंशन मिली होगी आपको? मार्च में कितनी पेंशन मिली होगी?
मार्च में आपको कितनी पेंशन मिली होगी? गवर्नमेंट एम्प्लॉय को दो हजार, प्राइवेट वाले को भी दो ही मिली होगी और इसको भी दो ही मिली होगी। साल खत्म, बताइए, साल खत्म हो गया, बताइए, टोटल कर लीजिए आप। पाँच, दस, पंद्रह, बीस, बाईस, चौबीस, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, बाईस, चौबीस, दो लाख चौबीस, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, चौबीस, बट आंसर तो कुछ गलत है। अच्छा एक मिनट रुकिएगा, कहीं हमने कुछ मिस्टेक करी है क्या? ये ये आंसर में ही कुछ मिस्टेक दिख रही है आपको? क्या आप लोगों का भी यही टोटल आ रहा है? तो चौबीस माइनस दो लाख।
ठीक है, सुनिएगा, अगर आप क्वेश्चन में दो लाख रुपए लेते हैं ना इसे, ये देखिए मैं बता रहा हूं आपको, अगर आप क्वेश्चन में इसको दो लाख रुपए लेते हैं तो आपके ये आंसर मैच होंगे, लेकिन हमने क्वेश्चन में तीन लाख लिया है तो आपके आंसर वो आएंगे जो हमने पीछे निकाले हैं। तो हमने क्या निकाला है अमाउंट, दो लाख चौबीस और एक चौहत्तर, दो लाख चौबीस हजार और एक लाख चौहत्तर हजार। अगर आप यहाँ दो लाख लेते हैं, अगर लेते हैं तो आपका आंसर आएगा जो मैंने नीचे दिया हुआ था, आप चाहें तो करके देख सकते हैं। देखिए अगर मैं दो लाख रुपए में अपनी पेंशन कम्यूट करवाता हूं, अगर मैं दो लाख रुपए में पेंशन कम्यूट करवाता हूं तो मैं आपको बस करके दिखा रहा हूं, आप करिएगा नहीं, करिएगा नहीं, मतलब आप रफ में भले ही कर लीजिएगा। अगर मैं दो लाख रुपए में अपनी पेंशन कम्यूट करवाता हूं तो यहाँ पर जो मेरे अमाउंट आएंगे वो कैसे आएंगे, दो लाख, दो लाख का वन बाय थर्ड एग्जेम्प्ट हो जाएगा, तो दो लाख का डिवाइडेड बाय थ्री छियासठ हजार छह सौ सड़सठ रुपए एग्जेम्प्ट होगा, बाकी टैक्सेबल हो जाएगा। तो कितना टैक्सेबल होगा, एक लाख तैतीस, तैतीस हजार तीन सौ तैतीस। और दूसरे केस में क्या आ जाएगा, दो लाख का फिफ्टी परसेंट, तो एक लाख रुपए टैक्सेबल है, एक लाख रुपए एग्जेम्प्ट होगा। अब आप आंसर निकालिए, आपका आंसर क्या आएगा, इस केस में चौबीस ही रहेगा, दूसरे केस में पांच, दस, पंद्रह, बीस, बाईस, चौबीस और एक तैंतीस, तो चौबीस हजार प्लस एक लाख तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस, तो आपका आंसर आ जाएगा एक लाख सत्तावन हजार तीन सौ तैंतीस। और यहां पर क्या आएगा, पांच, दस, पंद्रह, बीस, बाईस, चौबीस, चौबीस और एक लाख, तो यहाँ आंसर आएगा आपका एक लाख चौबीस हजार। अच्छा हमारा कितना है, चौहत्तर है, नहीं ये हो, होगा फिर उस केस में एक लाख चौबीस हजार। ठीक है, क्लियर है। तो आप क्या करिए, बेटर अप्रोच में बताता हूं, आप आंसर को चेंज करिए दो चौबीस और एक चौहत्तर पर, दो चौबीस और एक चौहत्तर पर। चौहत्तर कैसे आया है हमारा, एक बार देख लेते हैं, पांच, दस, पंद्रह, बीस, चौहत्तर कुछ गलत नहीं आ गया है मेरे ख्याल तो चौबीस, अच्छा वो पुराने केस में है, ठीक है ठीक है।
चल सकते हैं आगे? बताइए यहाँ किसी को कोई डाउट है? हाँ जी, कोई डाउट है किसी को? नहीं है। लीव सैलरी एक हमारा टॉपिक है, लेकिन इसको आज नहीं लेंगे क्योंकि ये आज खत्म ना होने वाला टॉपिक है, अपने आप में काफी लेंदी प्रोविजन है लीव सैलरी, इसको नहीं लेते। उसके बाद हमारे पास है रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन, इसको समझ लेते हैं, छोटा सा सेक्शन है। रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन, तो अगर कोई कंपनी अपने एम्प्लॉय को कहती है कि आप कंपनी छोड़ के चले जाइए, हम आपको फंड देंगे, पैसा देंगे, कॉम्पनसेशन देंगे, तो वो कॉम्पनसेशन में से कितना अमाउंट टैक्सेबल होगा, कितना एग्जेम्प्ट होगा, वो आपके सामने है इस वाले सेक्शन में। So any compensation received by a workman at the time of retrenchment under the Industrial Dispute Act 1947, exemption will be least of the following: actual amount received 5 lakh और 15 दिन की average salary for every completed year of service और part thereof in excess of 6 month. Salary का मतलब होगा बेसिक और डीए। डीए कौन सा, इफ या पूरा, इफ या पूरा। डीए का मतलब इफ या पूरा, फुल। इतना सा सेक्शन है बस। एक और सेक्शन है voluntary retirement, voluntary retirement compensation. तो अगर कोई एम्प्लॉय वॉलंटरी रिटायरमेंट लेता है कंपनी से, वो कहता है जी मुझे रिटायर होना है, मुझे रिटायरमेंट दे दो, तो उस केस में अगर उसको कोई कंपनसेशन मिलती है तो भी वहाँ पर उसको टैक्सेबिलिटी और एग्जेम्पशन में देखा जाएगा। So an employee may choose to retire voluntary from his job under a scheme of voluntary retirement framed by employer or government. Compensation received by the employee at the time of such voluntary retirement is known as voluntary retirement compensation. इसको हम VRS भी कहते हैं, वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम। तो इस केस में क्या होगा, एग्जेम्पशन दे दी जाएगी लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, जितना अमाउंट आपको मिला rupees five lakh, last drawn salary multiply by remaining month of service left. तो जो आपकी पिछले महीने की सैलरी थी, पिछले लास्ट ड्रॉन जब आप रिटायर हुए तब आपकी जो सैलरी थी, मल्टीप्लाई जितने महीने आपके सर्विस के रह गए होंगे। तो सर्विस के आपके कितने महीने रह गए हैं, मान लीजिए आपने 60 साल तक काम करना था और आपने 58 साल पे काम छोड़ा है, तो 2 साल आपके सर्विस के रह गए, मतलब 24 महीने आपके सर्विस के रह गए, तो रिमेनिंग मंथ 24 आ जाएगा। और फोर्थ नंबर पर लिया जाएगा 3 महीने की salary multiply by completed year of service, 3 महीने की salary multiply by completed year of service, जितने साल आपने कंपनी को दे दिए हैं अभी तक। सैलरी का क्या मीनिंग होगा यहाँ पर, सैलरी का मीनिंग आएगा बेसिक सैलरी, डीए, डीए कौन सा, forming part of the retirement benefit, इसका मतलब इफ वाला, और साथ में जुड़ जाएगा commission if given on a percentage of turnover, तो यहाँ पर परसेंटेज टर्नओवर वाला कमीशन जोड़ दिया जाएगा। आपको याद होगा मैंने एक जगह आपको बताया था मीनिंग ऑफ सैलरी, जब मैं सैलरी के चैप्टर में आखिरी तक पहुंचूंगा तो इतनी जगह इतने अलग-अलग मीनिंग हो चुके होंगे कि आपको याद रख पाना बड़ा मुश्किल हो जाएगा कि कहां पर क्या मीनिंग है। तो ऐसे में आप एक चार्ट बनाते रहिए कि कौन से सेक्शन में सैलरी का क्या मीनिंग है और उसे एक जगह पर ले आइए। हर जगह का मीनिंग ऑफ सैलरी एक पेज पर बना लीजिए और उस पेज को अपनी स्टडी टेबल पे या कहीं पर भी लगा के रखिए, ताकि अगर आपको एक ग्लांस लेना हो पूरे उसका चैप्टर में कि कहां कहां पर मीनिंग ऑफ सैलरी में क्या-क्या चीजें हैं तो वो आप समझ पाए, क्योंकि ये अल्टीमेटली आपको याद ही रखना पड़ेगा कि कौन से सेक्शन में सैलरी का मीनिंग क्या होगा। हाँ, आप ये जरूर कर सकते हैं कि कई सेक्शन आपको ऐसे मिलेंगे जहां पर मीनिंग ऑफ सैलरी सेम है, तो आप क्या करिए, सैलरी का मीनिंग इस, इस, इस वाले सेक्शन में ये चलेगा, सैलरी का मीनिंग इस वाले सेक्शन में ये चलेगा। तो जो कॉमन है, जो सभी सेक्शंस में लग रहे हैं, उनको एक जगह पर लिख लो, ताकि आपका स्पेस भी कम लगे और आपको ऐसा भी ना लगे कि इतनी लंबी लिस्ट कौन याद करेगा। तो इसका इस तरह से कुछ समराइज, सम, अ, समराइजेशन करो ताकि आपको रिवीजन में दिक्कत ना आए।
मैं भी कोशिश कर रहा हूं इसी तरह का कोई चार्ट बनाकर मैं आपको दे दूं, लेकिन मेरे पर डिपेंड मत रहिएगा। इन केस अगर मैं आपको नहीं दे पाया और आप इस उम्मीद में बैठ जाएं कि मैं दे दूंगा, कहीं ऐसा ना हो मैं भी ना दूं और आप भी रह जाएं। मैं कोशिश कर रहा हूं बनाने की, अगर समय मिला तो मैं जरूर आपको बनाकर दे दूंगा ताकि आपका काम कम हो जाए। अदरवाइज आप भी कोशिश करिए अपनी तरफ से बनाने की, ठीक है। और कहीं कंफ्यूजन आए तो मेरे से डिस्कस कर लीजिए, मैं डेफिनेटली उसमें आपकी हेल्प करूंगा कि कैसे आप इसको और शॉर्ट कर सकते हैं। बट बनाइएगा जरूर, क्योंकि चैप्टर के आखिरी तक आते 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 आपके दिमाग में इतनी बार मीनिंग ऑफ सैलरी आ चुका होगा कि आप कंफ्यूज होना शुरू हो जाएंगे कि कहां पर क्या मीनिंग है, और अल्टीमेटली आपको याद ही रखना है, इसका कोई शॉर्टकट नहीं है और इसका कोई लॉजिक भी नहीं है। तो ये आपको याद रहे, इसके लिए जरूरी है कि आप वो चार्ट जरूर बनाएं। आइएगा, एक क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, question number 31। Question number 31, Mister Datta received voluntary retirement compensation of rupees 7 lakh. उनको वॉलेंट्री रिटायरमेंट स्कीम मिली है 7 लाख रुपए की। After 30 years 4 month of service, 30 साल 4 महीने काम करने के बाद उन्हें ये फंड मिला। He still has 6 year of service left, उनकी 6 साल की सर्विस अभी भी बाकी है। At the time of voluntary retirement he was drawing basic salary of 20,000 per month, DA which form part of a pay 5,000 per month. Compute his taxable voluntary retirement compensation assuming he does not claim any relief under section 89. तो उन्होंने कोई रिलीफ नहीं लिया है, इस बात का ध्यान रखते हुए आप वीआरएस कंप्यूट करिए। तो बताइए question number 31, computation of exemption under voluntary retirement. पहला पॉइंट क्या है वॉलंटरी रिटायरमेंट के लिए? पहला पॉइंट, कितना अमाउंट मिला, अमाउंट रिसीव्ड। दूसरे नंबर पर क्या है, 5 लाख की लिमिट। तीसरे नंबर पर क्या है, last drawn salary multiply by जितने नंबर ऑफ मंथ की आपकी सर्विस रह गई है, तो लास्ट ड्रॉन Salary multiply by number of month of service left, service आपकी रह गई है। और चौथे नंबर पर क्या दिया हुआ है? तीन महीने की सैलरी मल्टीप्लाई बाय जितने साल आपने काम कर लिया, कंप्लीटेड ईयर, कंप्लीटेड ईयर। तीन महीने की salary multiply by completed year of service. आइए अमाउंट्स रखना शुरू करते हैं। सबसे पहले अमाउंट रिसीव कितना हुआ है आपको? अमाउंट कितना रिसीव हुआ है क्वेश्चन में वीआरएस का? सेवन लाख रुपीस। बताते रहिए साथ के साथ, मुझे भी अच्छा लगता है आप जब कुछ बताते हैं तो, वरना मुझे ऐसा लगता है कि बस मैं कैमरा से, दीवारों से ही बातें कर रहा हूं। अमाउंट पांच लाख। और तीसरे नंबर पर last drawn salary, last drawn salary कितनी थी जब आपने जॉब छोड़ी? जब आपने जॉब छोड़ी तब कितनी थी आपकी सैलरी? सर जब हमने जॉब छोड़ी तो बीस हजार रुपए पर मंथ मिलता था और पांच हजार रुपए का हमें डीए मिलता था। तो मेरी लास्ट ड्रॉन सैलरी थी पच्चीस हजार रुपए। Multiply by, multiply by number of month, number of month of service left. कितने महीने रह गए हैं मेरी सर्विस के? कितने महीने रह गए हैं मेरी सर्विस के? Number of month. चंचल आप छह बोल रहे हो, छह ईयर हैं, नंबर ऑफ मंथ पूछे हैं, month, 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 number of month. ध्यान से देखिए प्रोविजन, नंबर ऑफ ईयर पूछ रहा है या मंथ पूछ रहा है? मंथ। तो क्वेश्चन में जो दिया है वो तो छह साल हैं, मंथ कितने हो गए सर? मंथ हो गए बहत्तर। कैसे आए हैं बहत्तर, इसको समझ लीजिए एक बार। बहत्तर कैसे आया? Six year multiply by twelve month, कितना आ गया? पच्चीस हजार इंटू बहत्तर, कितना आ जाएगा? अट्ठारह लाख। फोर्थ नंबर पर क्या लेना है? तीन महीने की सैलरी, तीन महीने की सैलरी, तीन महीने की सैलरी पच्चीस हजार एक की है तो तीन की कितनी हो गई? Multiply by completed year of service, completed year of service बताइए, कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस कितने हैं आपके?
आपने कितने साल काम करके नौकरी छोड़ी है? तीस साल चार महीने। तीस लोगे या इकतीस लोगे? तीस या इकतीस? तीस। तो पच्चीस हजार इंटू तीन इंटू तीस कितना आ गया? बाईस लाख पचास हजार। Whichever is lower, whichever is lower कितना आ जाएगा? पांच लाख। ये क्या है? एग्जेम्प्ट। तो टैक्सेबल कितना होगा? टैक्सेबल कितना होगा? अगर रिसीव हुआ है सेवन लाख, एग्जेम्पशन दे दी है मैंने पांच लाख, तो टैक्सेबल कितना होगा? Clear? Taxable voluntary retirement compensation two lakh rupees. बताइए कोई कंफ्यूजन है यहां तक किसी को? अगर यहां पर स्टूडेंट्स ध्यान दीजिएगा, अगर यहां पर तीस साल चार महीने ना होते, अगर ये चार महीने ना होके सात महीने होते, तो आप तो आप यहां पर तीस लेते या इकतीस लेते। काजल, जल्दी का आंसर है ये, ये बहुत जल्दी का आंसर है आपका। मयूर, गलत है आपका आंसर। लॉ एक बार फिर से पढ़िए और बताइए सही आंसर तीस होगा या इकतीस होगा। जितने लोग इकतीस कह रहे हैं वो एक बार लॉ पढ़ के आइए और फिर से मुझे बताइए तीस होगा या इकतीस होगा। बोलिए फटाफट से, तीस या इकतीस? पढ़ लीजिए लॉ एक बार, लॉ क्या कहता है।
लॉ में क्या लिखा है? Completed year of service, completed year of service. क्या वहां ये लिखा है part of in excess of six month? क्या यहां लिखा है part in excess of six month? नहीं लिखा है। तो जब नहीं लिखा तो आप तीस साल, तीस साल आठ महीने को क्यों राउंड ऑफ कर रहे हो भाई? कंप्लीटेड है, कंप्लीटेड तो कंप्लीट कितने हैं? तीस कंप्लीट है, ये आठ कंप्लीट थोड़ी है। बताइए क्लियर है मेरी बात या नहीं? यहां पर रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन में अगर तीस साल आठ महीने होते तो तीस या इकतीस, क्यों? क्योंकि यहां लिखा है और part thereof in excess of six month. मैं क्या समझाना चाह रहा हूं आपको? मैं समझाना चाह रहा हूं लॉ कितना बारीक है, कहां पर क्या बात लिखी है, कहां पर क्या बात नहीं लिखी है, इससे आपका पूरा आंसर बदल जाएगा। आपके सामने क्वेश्चन आ जाएगा वॉलंटरी रिटायरमेंट का, आपके सामने क्वेश्चन आ जाएगा रिट्रेंचमेंट कंपनसेशन का। एक में आप इकतीस करोगे, एक में आप तीस रहने दोगे, बड़ी कंफ्यूजन है। ध्यान रखना है आपको इन बातों का। अभी आप गलती करें कोई बात नहीं, चलेगा, अभी आप प्रैक्टिस में हैं, लेकिन एग्जाम आपसे ये टॉलरेट नहीं कर पाएगा कि आप वहां पर इस तरह की सिली मिस्टेक्स करें, क्योंकि वहां पर अगर आपने इस तरह की मिस्टेक करी तो आपका पूरा का पूरा फाइनल आंसर बदल जाएगा, आपका पूरा का पूरा फाइनल आंसर बदल जाएगा। स्टेप मार्किंग तो छोड़िए, मैं कहता हूं आपका मेन आंसर चेंज हो जाएगा। तो आप स्टेप मार्किंग से भी जाएंगे और मेन आंसर से भी जाएंगे। तो इन बातों का प्लीज ध्यान रखिए, कौन से सेक्शन में part in excess of six month है, कौन से सेक्शन में कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस है। हाईलाइट करके रखिए, कहीं बुलेट्स बनाने हैं बना के रखिए, ताकि रिवीजन में आपको याद रहे कि इन इन सेक्शंस में छह महीने के ऊपर वाले को मुझे पूरा साल लेना है और बाकी सभी सेक्शन में अगर जब तक पूरा साल ना हो तब तक वो पूरा साल नहीं माना जाएगा। तो इन चीजों को प्लीज कहीं ना कहीं बना के रखते चलिए। वापस आइएगा मेरे साथ।
जब मैंने आपको आज पार्ट सी पढ़ाना शुरू किया था तो मैंने आपको छह छह बेनिफिट्स बताए थे जो कि हम रिटायरमेंट बेनिफिट्स में पढ़ेंगे। मैंने आज आपसे बातें करी हैं चार की। मैंने आज आपसे बातें करी हैं चार की। Gratuity we have done, pension we have done, retrenchment compensation we have done, voluntary retirement we have completed. कल की क्लास में हम बात करेंगे इन दो सेक्शंस की, contribution made to provident fund and leave salary, leave encashment. कल की क्लास में हम बातें करेंगे इन दो पॉइंट्स की और फिर हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे इन्हीं कॉन्सेप्ट्स के जो मैंने आपको रिटायरमेंट बेनिफिट कराया है। मैंने काफी क्वेश्चंस रखे हैं आप लोगों के लिए, आप आइए एक बार मेरे साथ। आप आएंगे, कौन से पेज नंबर से शुरू किए हैं मैंने क्वेश्चंस, 102, पेज नंबर 102 पर आएंगे तो क्वेश्चन नंबर 32 से शुरू होते होते मैंने आपको कहां तक दिए हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन 35 तक। तो चार क्वेश्चंस रखे हैं जिसमें पूरा का पूरा आप देखिएगा, मैं रिटायरमेंट बेनिफिट्स आपका चेक कर लूंगा और परक्यूजिट भी चेक करवा दूंगा और अलाउंसेस भी चेक करवा दूंगा। तो ये अच्छा 36 तक रखे हमने क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 तक है। तो इन क्वेश्चंस की हम करेंगे प्रैक्टिस। अब यहां तक किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, कोई क्वेरी है तो आप पूछ सकते हैं। इसके बाद फिर मैं आपसे बात करूंगा नेक्स्ट क्लास के बारे में कि नेक्स्ट क्लास कब और कैसे होगी। हाँ जी, कोई क्वेरी है, कोई डाउट है किसी का यहाँ तक? नहीं। आइए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्लास का अपडेट। तो नेक्स्ट क्लास एज यूजुअल आपकी कल है, नेक्स्ट क्लास आपकी कल है, लेकिन कल शाम को क्लास ना रख के अगर हम सुबह प्लान करें तो is there any problem with anyone? अगर हम सुबह प्लान करें क्लास तो? मयूर ने यस किया है, मतलब मयूर प्रॉब्लम है या नहीं है, मैं ये नहीं समझ पाया। अच्छा प्रॉब्लम है, तो चलिए कल की क्लास को, अच्छा सुबह आप कह रहे हैं नहीं हो पाएगी, प्रॉब्लम है। ओहो, इवनिंग में, इवनिंग में अगर हम शाम को पांच बजे प्लान करें class, can we do it at evening 5 PM? All agree?
One more confirm confirmation from Chanchal. Chanchal is not in the class. चलिए, तो कल की क्लास हम रखेंगे पांच बजे, फाइनल है। Tomorrow class at five P M, ठीक है। आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी ऐप में ही। कल हमारी क्लास पांच बजे होगी। चलिए।